हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class seven to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन, कोई पैकेज कुछ भी नहीं लेना पड़ता है भाई, क्योंकि हम सब कुछ लेकर के आते हैं आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics Subject के लिए, एंड हम साथ मिलकर के डिस्कस कर रहे हैं हमारा चैप्टर नंबर फोर्थ, समतल में गति को। ये जो चैप्टर है ना, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये हमें मैकेनिक्स में एंटर करवाता है। जो यांत्रिकी है हमारी भौतिकी की ब्रांच, उसके अंदर ये एंटर करवा रहा होता है। एंड इस चैप्टर के शुरुआती पोर्शंस में हमने देखे हैं सदिश को, एक ऐसी राशि जो कि कुछ मैग्नीट्यूड भी रखेगी, कुछ संख्यात्मक मान भी रखेगी, लेकिन उसकी जो इकाई है वो दिशा पर भी निर्भर करेगी। मतलब एक इस तरीके की राशि जो कि संख्यात्मक मान, इकाई, दिशा, तीन चीजों को कंसीडर करके चल रही है। तो ऐसी राशियों को क्या normally add, subtract, multiply, divide कर सकते हैं? तो हमने कहा भैया नहीं, इसके लिए वेक्टर कैलकुलस लगेगा। तो हमने इस चैप्टर के फर्स्ट पोर्शन में वेक्टर कैलकुलस को खत्म किया, समझा, सीखा। अब बारी किसकी है भाई? जब सीख लिया तो अप्लाई करते हैं ना, तो उसके एप्लीकेशन की बारी है। मतलब अब बारी है किसकी? समतल में गति, जो एक्चुअली चैप्टर है इसकी। तो हमने समतल में गति के लिए यहां से शुरू किया। क्या भाई? तो हमने समझा उसमें विस्थापन क्या होता है, त्वरण क्या होता है। वहां पे हमने समझा कि भाई जब कभी समतल में चलेगा, मतलब द्विविमीय गति कर रहा होगा, तब उसका त्वरण किस तरीके से होगा भाई, उसका आपेक्षिक त्वरण कैसा होगा, तात्क्षणिक त्वरण कैसा होगा। अगर मैं कहता हूं तो उसकी जो औसत त्वरण होगी वो कैसा होगा, ये सब कुछ हमने देखा। अब आ जाते हैं इस चैप्टर के मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव टॉपिक। क्यों ऐसा बोल रहा हूं? ये चैप्टर को रिप्रेजेंट करने वाला है ये टॉपिक, ऐसा समझ लीजिए। मतलब कोई भी इस चैप्टर की बात कर रहा हो और इसकी बात ना करे तो ये चैप्टर अधूरा है। कौन बात करेगा भाई? तो क्वेश्चन पेपर। भाई क्वेश्चन पेपर में इस चैप्टर से कुछ आना हो और ये नहीं आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। चाहे आप जेई की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप तैयारी कर रहे हो नीट की, या फिर आप अपने स्कूल एग्जामिनेशन, बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, भाई बिना इस चैप्टर के, इस टॉपिक के कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि यही वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। होने को सभी इंपॉर्टेंट थे, लेकिन यहां पे सब अब यूज हो जाएंगे। जितना हमने समझा, सीखा, पढ़ा ना, वो सब अब इसमें मैं करने वाला हूं यूज। तो बिल्कुल तैयार हो जाइए भैया फटाफट इस चैप्टर को, इस टॉपिक को पढ़ने के लिए, जिसका नाम है क्या? प्रक्षेप्य गति। क्या है? प्रक्षेप्य गति। अब प्रक्षेप्य गति के लिए दो कंडीशन है, हम अभी जस्ट समझेंगे कि प्रक्षेप्य गति एक्चुअल में क्या है। बस मैं ऐसा समझाता हूं प्रक्षेप्य गति के लिए कि आप ऐसा समझिए कि अभी दो डायमेंशन में, दो दिशाओं में गति को मेजर करना है।
तो क्या करूं? तो मैंने कहा एक बॉल को हवा में फेंक दीजिए, तो बॉल ऐसा उठ करके जाएगा और ऐसा वापस से गिर भी जाएगा। तो बॉल ने क्या किया भाई, तो कुछ ऊंचाई भी गेन करी और कुछ दूरी भी गेन करी, मतलब कुछ वाई एक्सिस में भी चला और कुछ एक्स एक्सिस में भी चला। तो इसको कह दिया ना द्विविमीय गति। जब इस तरीके की गति हो रही है तब हम इस जिस तरीके से यह बॉल ऐसा चल करके ऐसा गया था, इस पथ को ही हम कहते हैं क्या भाई, इस पथ को ही हम कहते हैं ट्रेजेक्टरी, और इसी कारण से हम इसको कहते हैं क्या, प्रक्षेप्य गति। जो बॉल फेंका था वो प्रक्षेप्य है, हम डिस्कस करने वाले हैं अभी जस्ट। तो ये दो तरीके से हो सकता है। एक तो ऐसा हो सकता है जैसे हमने फुटबॉल को किक मारी तो जमीन से ही उठा और जमीन पे गिरा, और एक क्या हो सकता है भाई, टेबल पे ऐसा पेन रख लीजिए और इसको हल्का सा ऐसा हिट कीजिए, तो ये क्या होगा, यहां से जाएगा और ऐसे गिर जाएगा। मतलब इसको नीचे से उठ करके ऐसा इसी धरातल पे नहीं आना है, इससे नीचे गिरना है। तो दो तरीके हो सकते हैं। अब इन दोनों तरीकों को किस तरीके से हम बनाएंगे, कैसे करेंगे, चलिए हम शुरुआत करते हैं, देखते हैं इसको। तो भाई हमारे पास में सबसे फर्स्ट तो डिस्कस करने की बारी है कि ये प्रोजेक्टाइल मोशन है ना, ये जो प्रक्षेप्य गति है, ये होता क्या है, आता कैसे है, बनता कैसे है। तो भाई सबसे फर्स्टली देखिए यहां पर आपको क्या दिख रहा है, तो यहां पर एक स्कीमेटिक एक पॉइंट दिख रहा है जहां पे आपको क्या देख पा रहे होंगे कि भाई कुछ तो है यहां पर जिसको क्या किया गया है भाई, इसको कुछ ऐसे काम किए गए हैं। देखिए मान लीजिए मैंने बना लिया यहां पर एक ये वाई अक्ष और यहां पर मैंने बना लिया एक्स अक्ष। वाई अक्ष और एक्स अक्ष क्यों बनाना, जस्ट एक रेफरेंस के लिए। मैं अब आपसे यहां पर कहना चाहता हूं कि भैया अब मैंने क्या किया है, यहां पर रखा था एक फुटबॉल, क्या रखा है यहां पे, एक फुटबॉल रखा है, और कोई इस फुटबॉल को क्या कर दे भाई, किक कर दे। तो जैसे इस फुटबॉल को कोई किक करेगा, ये फुटबॉल ऐसा जाकर के ऐसा गिर जाएगा, ऐसे ही चलेगा ना, ऐसा जाकर के फुटबॉल वापस से गिर जाएगा। कहां आ गया, तो ये फुटबॉल वापस से हमारी धरातल पर ही जहां से चल के गया था, इसी फील्ड पर, इसी सरफेस पर, इसी सतह पर वापस गिर गया। लेकिन इस दौरान बहुत सारे काम हो गए। क्या क्या काम हो गया भाई, तो इस दौरान यहां पर क्या क्या काम हुआ, इस बात को समझने के लिए जरा समझिए कि सबसे फर्स्ट तो ये जो बॉल था, ये जो गेंद था जिसको फेंका गया, क्या बोल रहा हूं मैं, जिसको फेंका गया, इसको हम कहते हैं प्रक्षेप्य। क्या कहते हैं इसको, इसको हम कहते हैं प्रक्षेप्य। और जो ये पाथ है, जिस जो इसने रास्ता तय किया है, इस रास्ते को हम कहते हैं परवलय। क्या कहते हैं इसको, परवलय। अब परवलय क्यों भाई, परवल देखा है आपने, ऐसा ही होता है ना परवल। तो मैं कहता हूं सिर्फ और सिर्फ ये ऊपर वाला ले लीजिए, तो ये क्या मिल गया भाई, इसलिए इसको मैं कहता हूं कि ये है परवलय। इसको कहते हैं हम परवलय या परवलयाकार, ठीक है, परवलय कह लूं या फिर क्या कह सकता हूं, परवलयाकार आकृति।
अच्छा, ये सब अभी क्यों सीख रहे हैं भाई? तो इसलिए सीख रहे हैं क्योंकि ये टर्मिनोलॉजी अभी यूज होने वाली है हमारे लिए, ठीक है। और ये पूरी फिनोमिना जो ये पूरा घटनाक्रम चल रहा है, इसी को हम कहते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन, इसी को हम कहते हैं प्रक्षेप्य, प्रक्षेप्य गति। क्या कहते हैं इसको? प्रक्षेप्य गति। अब यहां पे क्या हुआ है, कैसे हुआ है, ये सारी बातें हम जरा समझते हैं एक एक करके। तो देखिए, सबसे फर्स्ट तो मैं आपको ये बताऊं कि भाई यहां पर जब मैंने इस बॉल को फेंका था तो इस बॉल को फेंका गया इस दिशा में, इस, इस बॉल को, इस बॉल को जो फेंका गया है वो फेंका गया है भाई इस दिशा में। लेकिन बॉल को इनिशियली फेंका था अपने इस दिशा में, गई नहीं है बॉल इस दिशा में, सिर्फ ये इसके दो कंपोनेंट्स टूट जाएंगे, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, मतलब एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर। जब किसी भी चीज को ऐसे फेंकेंगे तो यही काम होता है, एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर, दो इसके क्या बनने लग जाते हैं, कंपोनेंट्स। ये कंपोनेंट क्या होते हैं? तो भाई देखिए, मान लीजिए सबसे शुरुआती समय पर जब गेंद कहां रखा है भाई, बिल्कुल यहां धरातल पे रखा हुआ है, तब अभी हिट नहीं किया गया है, तब की कंडीशन में बोलूं तो ये गेंद अपनी जगह पर रखा हुआ है। अब क्या हुआ कि इस गेंद के ऊपर किसी ने आया और किक मार गया, ये भाई साहब आए और यहां से इस गेंद को किक कर दिया। जब ये किक करेंगे तो क्या होगा, गेंद ऐसे जाएगा तिरछा। फिर गेंद जब ऊपर जाएगा, मान लीजिए यहां पहुंच गया गेंद, तो जब यहां पहुंचेगा गेंद तो इसकी डायरेक्शन कुछ ऐसी हो चुकी होगी। जब ये यहां पहुंचेगा तब इस गेंद की डायरेक्शन कुछ ऐसी हो जाएगी, ठीक है। मतलब धीरे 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 अगर देखेंगे तो इस गेंद की डायरेक्शन यहां पहुंचते से, काम करता हूं मैं थोड़ा सा एंगल को और चेंज करता हूं, यहां जब पहुंचा तो इस गेंद की जो डायरेक्शन है वो ऐसी हो रखी थी, यहां जब तक पहुंचेगा तब तक इस गेंद की डायरेक्शन ऐसी हो गई, फिर यहां जब पहुंचेगा तो इस गेंद की डायरेक्शन ऐसी आई, फिर यहां जब पहुंचेगा तो गेंद की डायरेक्शन ऐसी आ गई। मतलब ये गेंद जो है ये वापस से आकर के इसी धरातल पे गिर गया। तो कुछ इसी तरीके का रास्ता बना ना इस गेंद को चल के जाने में, यहां तक आने में। तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि भाई ये गेंद जो है कुछ हिस्सा तो ये क्या हुआ, इस जगह से कुछ हिस्सा तो ऊपर तक भी उठा और कुछ इधर में दूरी भी तय किया, मतलब इसने कुछ हाइट भी गेन किया और कुछ इधर में डिस्टेंस भी गेन किया, ठीक है। इस डिस्टेंस को हम कहते हैं, एक नए नाम देता हूं मैं, लिख देता हूं रेंज। क्या भाई, एक रेंज भी गेन किया, परास कहते हैं इसको। तो मतलब जब बॉल को किक किया गया था तब ये बॉल कुछ इस तरीके से होकर के गिरेगा। इस दौरान क्या हो रहा है भाई, तो इस दौरान आपको पता चल रहा है जिस वेग से इसको फेंका गया था, यहां पे गया, यहां पे गया, तो इसका वेग ये हो गया, ये हुआ, मतलब इसकी वेग की दिशा निरंतर बदल रही है। यहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, वेग की दिशा निरंतर बदलना। अब आपसे मैं पूछूं वेग की दिशा निरंतर इसमें बदल रही, क्यों बदल रही है भाई? तो मैंने जो बल लगाया था, मैंने जो किक मारा था इसको, इसके कारण ये इस दिशा में तो जा रही थी, लेकिन इस बॉल पे हमेशा नीचे के तरफ एक त्वरण जी काम कर रहा है। अब वेग की दिशा निरंतर बदल रहा है, इसका क्या मतलब कहता हूं? तो मैं कहता हूं कि भैया इसका त्वरण बदल रहा है। वेग बदलना मतलब क्या? त्वरण बदलना। इसकी त्वरण बदल रही है। त्वरण क्यों बदल रही है? क्योंकि यहां पर एक त्वरण काम कर रहा है जी। अगर ये यहां पर भी पहुंचा होगा गेंद तो नीचे की तरफ काम कर रहा होगा जी, अगर यहां भी पहुंचेगा तो नीचे की तरफ काम कर रहा होगा जी, अगर यहां भी पहुंचेगा तो नीचे की तरफ काम कर रहा है जी, अगर ये बॉल यहां पर रखा था तब भी नीचे की तरफ काम कर रहा था जी। मतलब हर क्षण पे आप देख रहे हैं इसके लिए दो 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 डायरेक्शंस देखने को मिल रहे हैं त्वरण के लिए। तो यहां पर यह चूंकि वेग है, वेग में परिवर्तन होगा यानी त्वरण ही होता होगा, जिसके कारण ये क्या हो रहा है भाई, इस तरीके की एक ट्रेजेक्टरी फॉलो कर रही है, एक प्रक्षेप्य पाथ को फॉलो कर रही है। अब यहां पे बहुत सारी ऐसी छोटी बड़ी छोटी बड़ी कहानी कंडीशंस है जिसकी हम बात करने वाले हैं, जिसको हम सीखने वाले हैं। एट द फाइनल एंड मैं सिंपली आपसे इतना कहना चाहता हूं कि भैया आपको जो प्रक्षेप्य गति है वो समझ में आया क्या? प्रक्षेप्य गति का मतलब क्या था कि भाई किसी भी बॉल को उठाया, किसी भी पत्थर को उठाया, किसी भी पदार्थ को उठाया और किसी क्षैतिज के साथ में, क्षैतिज मतलब क्या, ये देखिए ना, ये गेंद को हमने फेंका इधर, तो मतलब ये जो क्षैतिज था, क्षैतिज मतलब ये धरातल के साथ में किसी कोण बनाते हुए मैंने अगर फेंक दिया तो ये एक परवलयाकार पथ में होता हुआ आकर के वापस गिर जाएगा। इस दौरान वो कुछ हाइट भी गेन करेगा, कुछ डिस्टेंस भी गेन करेगा। कब? जब इसको मैंने एक कोण बना करके फेंका था। अच्छा, अगर मान लीजिए कोण बना के नहीं फेंकता तो क्या होता? अभी मैंने ये कोण बना के फेंका था, नहीं बना के फेंकता तो क्या होता भाई? तो आप फेंक दीजिए ऐसा सीधा बॉल, ये बॉल सीधा ऊपर जाएगी और वापस इसी पाथ पे नीचे आ जाएगी। सीधा गया और सीधा वापस आ गया, मतलब यहां पर कोण, यहां पर भी तो कोण बन रहा है ना भाई, कितने डिग्री का कोण बन रहा है? तो यहां पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है। तो इसका पाथ सीधे ऊपर जाने का और ये पाथ सीधे नीचे आने का हो गया, ठीक है। या इसको मैं इस तरीके से कह सकता हूं कि भैया ये ऐसा गया और ये घूम करके गिर गया। ये मतलब डिस्प्लेसमेंट जो है इसमें भी वर्टिकल देखने को मिली। इसके अलावा एक और कंडीशन हो सकता है, जब मैं ऐसा कहता हूं कि एक टेबल है, ये क्या है, टेबल है, इस टेबल पे एक गेंद रखी है, इस गेंद को किसी ने क्या काम किया, बोला भैया इधर की तरफ इसको धक्का लगा दो, तो ये गेंद क्या होगा भाई, यहां से जाएगा और यहां आकर के धरातल पे आकर के गिर जाएगा। तो ये भी पाथ जो है, जब किसी हाइट से, किसी एच हाइट पे पहले से ही इस गेंद को रखी थी, जब फेंका तब भी अगर मैं कहूंगा तो ये जो बॉल जो ये गिर रहा है, ये बॉल की ये दिशा देखिए हर क्षण बदल रही।
और हर समय यहां पर भी वही काम हो रहा है। यहां पर भी बात करूंगा तो नीचे की तरफ जी काम कर रहा है, यहां भी बात करूंगा नीचे की तरफ जी, यहां पर भी बात करूंगा नीचे की तरफ जी काम कर रहा है। और यहां पर यहां पर जो वेग में परिवर्तन है वो देखिए, ये वेग में परिवर्तन, यहां पे वेग में परिवर्तन इसी डायरेक्शन में, यहां पे ये क्या होगा, ये प्रारंभिक वेग ही तो होगा इसका, जिसके कारण ये नीचे की तरफ गिरता हुआ आ रहा है। तो कुल मिलाकर के पॉसिबल केस क्या क्या हो सकते हैं, एक हाइट पर है और ये देखिए क्षैतिज से कोई कोण नहीं बना रहा ये, और ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल पाथ है ये, इन दोनों में कोई कोण है क्या? ये दोनों पैरेलल है ना। इस बॉल को क्या फेंका गया, धरातल के पैरेलल। लेकिन अभी मैं जो डिस्कस करने जा रहा हूं वो क्या डिस्कस करने जा रहा हूं कि धरातल से किसी न किसी थीटा कोण पर इसको अगर फेंका जाता है तब क्या हमको देखने को मिले। तो यहां पे धरातल से मैंने थीटा कोण बनाता हुआ इसको फेंका हुआ है। ये कंडीशन हम इस सेशन के अंदर डिस्कस कर रहे हैं एंड इसकी भी हम बात करेंगे जब एच हाइट से फेंकेंगे तब क्या होगा। कुल मिलाकर के हमने ये एक बात सीखी कि भाई अगर किसी धरातल पे, मतलब किसी क्षैतिज, क्षैतिज, क्षैतिज मतलब क्या, हमारे पृथ्वी के समानांतर, अगर यहां से किसी भी प्रोजेक्ट को, किसी भी ऑब्जेक्ट को मैंने कुछ कोण बना करके फेंका है तो क्या होगा, इसके बारे में हमें करनी है स्टडी। आइए चलिए अब देखते हैं। अब समझ में आया होगा कि भैया माना कि धरातल से क्षैतिज के साथ में थीटा कोण बनाते हुए यू वेग से एक प्रक्षेप्य को फेंका। ये रहा, हमने क्या किया भाई, यू वेग से एक प्रक्षेप्य को फेंक दिया थीटा बनाते हुए, तो मैंने इसको यू वेग से फेंक दिया। आइए ये यहां पर भी आपको दिख पा रहा होगा, ये देखिए ये क्षैतिज से इसको क्या किया है, ये यू वेग बनाता हुआ, यू वेग के साथ में मैंने इस क्षैतिज दिशा से थीटा कोण बनाते हुए इसको फेंक दिया। अब फेंक दिया तो क्या होगा, तो कह रहे भाई प्रारंभिक वेग यू को क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटकों में वियोजित करने पर Vx और ux और uy की कुछ वैल्यूज मिलेंगी। क्या मिलेंगी ux और uy की वैल्यू? तो देखिए ये u है ना, x direction में मिलेगा वो मिलेगा ux, y direction में मिलेगा वो क्या मिलेगा uy, क्या मिलेगा ux और uy। तो मतलब इसको इस तरीके से मैं कह सकता हूं, मैं अपना डायग्राम भी कंप्लीट करते चल रहा हूं ताकि इसको हमें अभी डिराइव करना होगा तब हमें काम आएगा। मैं कह रहा हूं कि अब इस बॉल को जब मैंने u velocity के साथ में यहां पे फेंक दिया तो इसके लिए मुझे दो कंपोनेंट्स बनाऊंगा, जो कि कंपोनेंट्स कैसे शो होंगे भाई, तो ये कंपोनेंट्स कुछ इस तरीके से शो होंगे। अगर मैं कह देता हूं कि ये जो बॉल है, ठीक है, ये जो बॉल है इसकी पोजीशन, ये जो बॉल है इसकी जो पोजीशन है वो कुछ इस प्रकार से रख लूं। ये देखिए, ये हो गई, ठीक। अब मैं यहां पे पॉइंट बना लेता हूं, चलो यार ठीक है, सबसे सिंपल सा पॉइंट बना लेता हूं। ये हो गई मेरी बात। ये इस जगह पे, इस जगह पे एक्स एक्सिस है, मतलब ये किसको निर्देशित कर रहा है भाई, ये टाइम एक्सिस है। और ये मेरी कौन सी एक्सिस हो जाएगी भाई, तो ये मेरी वेलोसिटी है। मतलब मैं कौन से ऊपर बना रहा हूं भाई, मैं समय वेग ग्राफ बना रहा हूं। ये क्या है, समय वेग ग्राफ है। अब समय वेग ग्राफ बना रहा हूं तो ये जो दिख रहा है ये क्या दिखेगा, ये क्या मिलेगा, समय और वेग का ग्राफ हमेशा ये जो इसका स्लोप होता है वो क्या देता है भाई, एक्सेलरेशन। और जो उसका एरिया होगा वो क्या देगा, क्षेत्रफल। क्षेत्रफल क्या देगा, क्षेत्रफल देगा भैया यहां पर विस्थापन। आइए, तो यहां पर मैं कहता हूं कि जब बॉल को फेंक रहा था तो मैं इस दिशा में इस बॉल को फेंका था। कहां फेंका, ये देखिए, ये रही इसकी दिशा। टेंजेंशियली इसके स्पर्श रेखा खींचे वही इसकी दिशा होगी। जो मैंने यहां पे स्पर्श रेखा खींचा यही इसकी दिशा है। तो यहां पर इसके दो कंपोनेंट्स ब्रेक हो जाएंगे। यहां पर क्या होगा भाई, इसके दो कंपोनेंट्स ब्रेक होंगे और वो दोनों कंपोनेंट्स कौन कौन से होंगे, तो एक कंपोनेंट एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में आएगा और एक कंपोनेंट आएगा इसके वाई एक्सिस के डायरेक्शन में। और इन दोनों कंपोनेंट्स को जब लिखना चाहूं तो मैं अगर कहता हूं कि प्रारंभिक वेग u से मैंने इस बॉल को थ्रो किया था, तो जो एक्स एक्सिस में आएगा उसको मैं कह दूंगा कि ये हो गया मेरा ux, मतलब u cos theta. उसी तरीके से जब मैं इसकी बात करूंगा तो इसको मैं कह दूंगा uy और u हो जाएगा u sin theta. ये बात तो बहुत अच्छे से क्लियर होगी कि अगर एक कंपोनेंट यहां पर है, यहां से अगर थीटा कोण बना रहा है तो जो जो इसके इसके साथ जहां से कोण बनता है इसका, जो इसका एडजेसेंट साइड है, ये होती है हमेशा कौन भाई, कॉस थीटा। और जो इसका परपेंडिकुलर वाला होता है वो होता है साइन थीटा। मतलब इसका लंबवत जो होता है वो साइन थीटा और इसके साथ में जो जुड़ा होता है उसको कहते हैं हम कॉस थीटा। साथ में जुड़ा मतलब आधार, और ये थीटा के सामने वाला कौन होता है भैया, ये होता है लंब, इसलिए इसको कहते हैं साइन और इसको कहते हैं कॉस। आइए अब करता हूं मैं बात कहां पे, इस डायग्राम में। तो ये डायग्राम इतनी सी बात तो क्लियर हो गई। अब अगर इतनी सी बात क्लियर हो गई तो और आगे बढ़ते हैं। और आगे क्या करें, पुनः क्षैतिज एवं ऊर्ध्वाधर गतियों को मिलाकर यदि प्रक्षेप्य गति पर विचार करें, मतलब मुझे एक बात समझ में आया कि जब इसको मैंने यहां से थ्रो कर दिया तो एक इसके पास ऊर्ध्वाधर भी मिल गया, एक इसके पास क्या मिल गया, क्षैतिज भी मिल गया, ये ऊर्ध्वाधर भी मिल गया और क्या मिल गया, एक क्षैतिज वेग भी। अगर दो तरीके के इसके पास वेलोसिटीज मिल गए तो दोनों को मिलाकर के हम क्या कह सकते हैं भाई, तो हम ऐसा कहना चाहते हैं कि प्रक्षेप्य गति जो होती है वो होती है ऊर्ध्वाधर गति प्लस क्षैतिज गति। प्रक्षेप्य गति के सिंपल सा मतलब है क्या, ऊर्ध्वाधर गति भी होगी और उसकी क्षैतिज गति भी, कुछ हाइट भी गेन करेगा और कुछ डिस्टेंस भी ट्रैवल करेगा। ये तो बोले थे कुछ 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 दूरी भी तय करना है और कुछ उसको ऊंचाई भी कवर करनी है, इसी को कहते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। तो देखिए प्रक्षेप्य गति को आप इस प्रकार से समझ सकते हैं कि भाई ऐसा कोई भी कण जो हवा में या अंतरिक्ष में फेंका गया हो तथा जो गुरुत्वीय प्रभाव में गति करता है प्रक्षेपक या प्रोजेक्टाइल कहलाता है। इस कण की गति प्रक्षेप्य गति कहलाती है। मतलब क्या कह रहे हैं कि एक ये रहा, ये एक बॉल, इसको मैंने ऐसा थ्रो किया तो मैंने एयर में थ्रो किया ना, किसी कोण के साथ मैंने एयर में थ्रो कर दिया, तो इस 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 पार्टिकल को कहते हैं प्रोजेक्टाइल और प्रक्षेप्य कह सकते हैं। और जो पूरी गति है उसकी, जिस तरीके से वो चल के गया था, उसको कहते हैं प्रक्षेप्य गति। आगे बात करते हैं, यह नियत त्वरण से संपन्न द्विविमीय गति का उदाहरण है। इसमें इसको इतना इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हैं, क्योंकि ये नियत त्वरण है इसमें, इस बॉल में ये बॉल कहीं भी जाएगा, जो मैंने अभी फर्स्ट डायग्राम में आपको एक्सप्लेन किया कि भैया यहां पर जी जो है, ये बॉल का, ये बॉल यहां पर पहुंचेगा तब भी इस पे जी काम कर रही होगी, बॉल नहीं यहां पे पहुंचेगा तब भी जी, कहीं भी ये बॉल पहुंचे यहां पर क्या करेगा, ये जी काम कर रहा होगा। और जी की वैल्यू भी भाई गुरुत्वीय त्वरण है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इससे आप वाकिफ हैं पहले से। तो ये जी का मान कभी बदलने नहीं वाला, इस जी का मान हमेशा क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला और हमेशा ही नीचे की तरफ रहने वाला। मतलब एक तो ये कांस्टेंट भी है, ऊपर से क्या है भाई, तो ऊपर से ये हमेशा ही नीचे की तरफ लग रहा है। मतलब दो दो बातें, यानी कह सकते हैं ना कि एक समान नियत त्वरण से संपन्न द्विविमीय गति। द्विविमीय क्यों करें, दो विमाएं हैं, एक इसमें क्षैतिज और एक इसमें आपको दिख रहा है ऊर्ध्वाधर, मतलब एक क्षैतिज और एक आपको दिख रहा है क्या यहाँ पे ऊर्ध्वाधर। अच्छा, अब यदि F नियत हो, मतलब जो बल इसके ऊपर लगाया गया वो नियत हो, तो A इक्वल्स टू नियत, तथा जब बल आरंभिक वेग के साथ में तिर्यक दिशा में होता है तो पथ परवलयाकार होता है। जब ये कह रहे हैं कि आरंभिक दिशा जो u यहां से चल के जा रहा था, यहां पे थीटा कोण बनाता है, तो इसका जो पथ होता है वो कैसा होगा, परवलयाकार, अर्थात प्रक्षेप्य गति जो मैं अभी डिस्कस कर रहा था कि ऊर्ध्वाधर गति प्लस क्षैतिज गति, इन दोनों का ऊर्ध्वाधर मतलब क्या, एक हाइट पे गई और वापस आई, और क्षैतिज मतलब क्या, एक दूरी भी तय किया। ये देखिए यहां पे ये है मेरा मैक्सिमम हाइट, और यहां पे क्या ट्रेवल किया भाई, तो यहां पर एक डिस्टेंस भी ट्रेवल किया, रेंज।
इन दोनों का सम होता है। जैसे समझ सकते क्या, प्रक्षेप्य गति दो स्वतंत्र परस्पर लंबवत गतियों ऊर्ध्वाधर एवं क्षैतिज का संयोजन है जो कि एक दूसरे से पूर्णतः स्वतंत्र है। भाई ये क्षैतिज गति कितना कर रहा है, ऊर्ध्वाधर गति कितना कर रहा है, ये दोनों आपस में एक दूसरे से स्वतंत्र है, फ्री है, दोनों को कोई लेना देना नहीं है। पता है किस चीज से लेना देना है कि क्षैतिज कितना होगा, हॉरिजॉन्टल कितना होगा, तो इनको लेना देना सिर्फ इस थीटा से। ये एंगल ने डिसाइड करना है कि मैक्सिमम हाइट कितनी होगी, मैक्सिमम रेंज कितना होगा, ये डिसाइड करेगा कौन, थीटा। और थीटा के साथ कौन, तो थीटा के साथ एक और टर्म आएगा जो प्रारंभिक वेग आएगा यू। मतलब किस वेग से फेंक रहे और किस एंगल पे फेंक रहे, अगर ये दो बातें पता है तो मैं पता कर सकता हूं कितनी हाइट जाएगी और कितना रेंज होगा। चलेगी क्या बात इतनी सी? अगर इतनी सी बात समझ में आ गई है तो हम थोड़े से आगे बढ़ते हैं, कुछ और प्रॉपर्टीज की बात करते हैं एंड हम डिस्कस करना शुरू करते हैं यहां से कि कब क्या कैसे हो रहा है। तो भाई आइए यहीं पर चलते हैं वापस। यहां पर कुछ कुछ बातें हमें करनी है, कुछ कुछ बातें हमें देखनी है। हमने दो बातें सीखी यहां पर कि ux जो है वो u cos theta है, मतलब ये क्या है भाई ux। U कौन है? U है प्रारंभिक वेग। U कौन है? U है प्रारंभिक वेग। अब u प्रारंभिक वेग है और ये थीटा कोण पे जाकर के प्रोजेक्ट हो रहा है। यहां से जो ये कोण बना है कितने का है, थीटा कोण बना करके प्रोजेक्ट हुआ। तो इसके दो कंपोनेंट्स है जो क्षैतिज दिशा में, क्षैतिज दिशा का जो घटक है वो है ux जो कि बराबर है किसके, u cos theta के। और जो ऊर्ध्वाधर दिशा का जो घटक है, ऊर्ध्वाधर दिशा का जो घटक है ये कौन है भाई, तो ये है uy और ये है u sin theta. इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। ये एक u cos theta हो गया और एक यहां पर क्या मिल गया, u sin theta. अब इसमें कुछ और बातें समझते हैं। जब इस ऑब्जेक्ट को मैंने ऊपर की तरफ फेंका है, जब थीटा कोण पे मैंने इसको फेंका है, तो इसमें त्वरण जो होगी, कौन सी त्वरण, तो त्वरण भी दो होगी, एक क्षैतिज त्वरण होगी और एक ऊर्ध्वाधर त्वरण। तो मैं दोनों को लिखता हूं। यहां पर जो क्षैतिज त्वरण होगा उसको मैं कह दूंगा ax। क्षैतिज त्वरण का मतलब क्या, ये ये इस एक्सिस पर जो त्वरण होगा वो त्वरण कितना मिलेगा भाई, जीरो। मैंने थोड़ी फेंका इसको इधर, मैंने तो ऊपर फेंका इसको, इस बॉल को मैंने हॉरिजॉन्टल चलने के लिए थोड़ी कहा, मैंने तो कहा ऊपर जाओ। तो ये हो जाएगा जो जो त्वरण होगा वो ax zero, लेकिन जो ऊर्ध्वाधर त्वरण होगा ऊर्ध्वाधर त्वरण जिसको ay से नाम दूंगा, ये होगा g, गुरुत्वीय त्वरण। ये जो बॉल जहां जहां भी जाएगी उसके ऊपर क्या काम करेगा भाई, गुरुत्वीय त्वरण। अगर इस बॉल को यहां पे एक पॉइंट जो मैंने बनाया, अगर मैं एक पॉइंट यहां ले लेता हूं, एक पॉइंट यहां ले लेता हूं, एक पॉइंट ये ले लिया, एक पॉइंट यहां पर ले लिया जाए, एक पॉइंट यहां बीच में, और एक पॉइंट लेना है मुझे कि भैया ये आकर के जब यहां ग्राउंड पे टकरा गई है तब, तो जब ये ग्राउंड पे आकर के बॉल टकरा गई तब की हम एक बात कर लेंगे। तो मतलब एक बार इसका पॉइंट ले लेता हूं यहां पे, ये आकर के ग्राउंड से टकरा गई। इन सभी जगहों पर मैं बनाता हूं कंपोनेंट, then आपको एक्सप्लेन करता हूं इस जी को। तो यहां पर से समझिए, देखिए यहां पर यू ये था, यहां पर यू की डायरेक्शन ये हो जाएगी, थोड़ी सी तो चेंज होगी। यहां पर टेंजेंट ऐसा बनेगा, ये टेंजेंट बिल्कुल बिल्कुल क्षैतिज के पैरेलल बन जाएगा। यहां पे एक टेंजेंट इधर की डायरेक्शन में बनेगा, यहां पर भी एक टेंजेंट बनेगा जो इधर की डायरेक्शन में होगा। और यहां पर अगर मैंने टेंजेंट बनाने की कोशिश करी तो ये बिल्कुल सीधा किधर बन जाएगा भाई, ये सीधा यहां पर नीचे की तरफ बन जाएगा। ये बन गया। अब इन सभी जगहों पर अगर हम बात करना चाहें तो क्या हो रहा है जरा देखिए। तो इन सभी जगहों पर इनके कंपोनेंट्स ब्रेक करके देखता हूं मैं। तो जब यहां पर होऊंगा, यहां पर, तो इसके फिर से कंपोनेंट्स ब्रेक होंगे, एक एक एक्स एक्सिस पर और एक वाई एक्सिस पर। ठीक है, मैं पुराने टर्म्स को थोड़ा नीचे लिख लेता हूं। ये यहां पर मेरा ये क्या है भाई, ये है यू जिससे मैंने इसको फेंका था, तो यहां पर ये कंपोनेंट यहां पर भी ब्रेक हो गया। वैसे ही अगर यहां पर जब मैं होऊंगा तब भी दो कंपोनेंट्स ब्रेक होंगे। खैर मैं काम करता हूं, दो एक कंपोनेंट्स को मैं माइनस कर देता हूं, दो एक कंपोनेंट्स को हटाता हूं, थोड़ा सा फ्रेश दिखे इसके लिए बस, और कुछ नहीं, इसको हटा देता हूं। यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर भी दो कंपोनेंट्स बनाएंगे आप। क्या बनेंगे दो कंपोनेंट्स, एक इसका बनेगा वर्टिकल और एक इसका हॉरिजॉन्टल, दिख ही रहा। यहां पर भी दो कंपोनेंट्स बन जाएंगे, एक ये बनेगा और एक बनेगा वो नीचे की तरफ बनेगा, और ये फाइनली आकर के यहां टकराएगी। अब इन सभी जगहों की अगर मैं बात कर लूं तो यहां पर भी अगर एक कंपोनेंट ये इसी की दिशा में और एक ये बन के नीचे की तरफ। अब इन सभी जगहों पर छोटी छोटी सी बात करनी है मुझे, क्या है भाई, तो ये मैं कहता हूं कि ये you velocity से चल रहा था। अब चलिए इसको मैं बोल देता हूं कि एक वेलोसिटी है v, तो इसके लिए इसके लिए ठीक है, यहां पर ये हो जाएगा क्या इसका v cos theta और ये हो जाएगा इसका क्या v sin theta.
एक काम करता हूं ना, टर्मिनोलॉजीज को मैं सेम ही रख लेता हूं। यहां पे मैं टर्मिनोलॉजीज को सेम ही रख लेता हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। चलो, ये अभी भी u cos theta था, ये अभी भी क्या होगा, u cos theta, क्योंकि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, और ये वर्टिकल कंपोनेंट है, मतलब ये u sin theta. अगर मैं यहां पहुंच गया तो यहां पर भी देखिए ये कितना होगा, u cos theta, और ये जो वर्टिकल कंपोनेंट है, वर्टिकल वेलोसिटी है, ये वर्टिकल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी भाई, तो ये वर्टिकल वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। तो बोले आपने तो बनाया यहाँ पे लाइन, तो भाई ये लाइन जो मैंने बनाया है ये सिर्फ दोनों एक्सिस को बता रहा हूं, और मैं यहां पे ये बताना चाह रहा कि भैया इसके ऊपर कुछ है क्या, तो आप कहोगे नहीं भैया यहां पे वेलोसिटी है ही नहीं, तो ये वाली लाइन हटा दूं। मतलब यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं कि यहां पर v इक्वल्स टू कितना है, जीरो। यहां पे जो वेलोसिटी है मतलब uy लिख रहा हूं, uy ही लिखता हूं, uy equals to how much, zero. यहां पे वर्टिकल वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो। लेकिन अब इसके बाद जैसे ही नीचे की तरफ बढ़ना शुरू हो गया, फिर से ये वही मिलेगा क्या, u cos theta, और ये नीचे की तरफ जो मिलेगा वो क्या मिलेगा भाई, तो ये मिलेगा u sin theta. And again again जब ये ग्राउंड से आकर के टकरा रही होगी तो ये वही u वेग से टकराएगी, किससे, वही सेम u वेग से टकराएगी। एंड यहां पर अगर एक टेंजेंट बनाएंगे तो कोण भी, यहां पर जो कोण बनेगा ये कोण भी वही होगा थीटा, मतलब जिस कोण से फेंका था उसी कोण से आकर के टकराएगी, जिस वेग से फेंका था उसी वेग से आकर के वापस से ये खत्म हो जाएगी। एक बात समझ में आ गई भाई कि ये जो u cos theta है ना, ये u cos theta, ये throughout of the projectile motion ये u cos theta रहेगा ही। ये बात को समझिए भाई, ये u cos theta जो है ये throughout of the projectile motion same है, ये नहीं बदलने वाला, कहीं पर भी ले लीजिए ये u cos theta होगा ही। और ये जो u था जिससे ये चलना शुरू किया था वही u के साथ में ये वापस यहां पर आकर के खत्म भी हो जाएगा। ये ये कोण और यहां पे बनने वाला कोण थीटा ये हमेशा बराबर होगा, बस इतनी सी बात समझ के चलिए। इसके बाद मैं एक और चीज आपको बताते चलूं जिसके लिए पिक्चर को स्टार्ट किया था, वो कौन है भैया, तो वो है इसमें जी, गुरुत्वीय त्वरण। तो भैया एक बात बताओ, मैंने इधर की तरफ कभी भेजा क्या इसको? नहीं भेजा। तो मतलब यहां पर मैंने कह दिया कि एक्स जीरो, मैं इस बॉल को इधर फेंक ही नहीं रहा हूं भाई, हॉरिजॉन्टल, मैं तो इसको ऊपर की तरफ फेंक रहा हूं, एक कोण बना करके मैं फेंक रहा हूं। तो इसका मतलब ये हो गया कि जब गेंद यहां पर होगी तब भी इसके ऊपर नीचे की तरफ जी, जब यहां पर होगी तब भी नीचे के ऊपर जी, जब यहां होगी तब भी नीचे जी, यहां होगी तब भी नीचे की तरफ जी, यानी सभी जगह ये जी किधर की तरफ होगा, नेगेटिव डायरेक्शन में। यही तो कहता हूं, ये जब गेंद को फेंका ऊपर की तरफ तो इसकी जो वेलोसिटी है, इसमें rate of change of velocity निकालेंगे। रेट ऑफ चेंज का मतलब क्या भाई, वेग परिवर्तन की दर निकालेंगे। तो ये जो अंतिम वेग यहां पर मिलेगा वो कैसा मिला, देखिए ना, ये v इक्वल्स टू यहां पर तो जीरो ही मिल गया।
प्रारंभिक वेग ज्यादा अंतिम वेग कम है, प्रारंभिक वेग ज्यादा है और अंतिम वेग कम है, तो भैया मैंने तो यही सिखाया है जो त्वरण होता है वो क्या होता है, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, और मैं क्या अपॉन में टाइम, और मैं कह रहा हूं कि भैया यहाँ यू ज्यादा और वी कम है, तो ऑब्वियस सी बात है यू जाता है तो नेगेटिव ही होगा ना, मतलब ये माइनस का जी ना। भाई अगर आपको पुराने टाइम में ये बात नहीं भी समझ में आई है कोई परेशानी की बात नहीं है, मैं जब भी आपको इनिशिएट करूंगा पूरी बातें बताऊंगा भाई। तो क्या कह रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं कि भैया जी जो है throughout of the journey same है, और कितनी है भाई, तो वो नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो मतलब ये जी कितना है, तो ये माइनस ऑफ जी है। अच्छा इतनी सी बात की अगर खोज कर ली तो कुछ कुछ चीजें और हैं जिनके ऊपर हम बात करना शुरू कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा एक छोटी सी और बात बता दूं, इस पूरे पथ में जैसे कि ये बहुत ज्यादा सिमेट्रिक नहीं बना है, आप अगर बहुत ज्यादा सिमेट्रिक बना लें, ये कुछ हद तक सिमेट्रिक दिख रहा है। सिमेट्रिक का मतलब क्या भाई, जिस तरीके से जिस जो जो गुण धर्म के साथ में यहां से ऊपर की तरफ चढ़ता जा रहा है, यहां पे जाकर के जीरो हो गया और यहां से सेम गुण धर्म के साथ में वो नीचे आ जाएगा। क्या समझे, जितनी स्थिति ऊर्जा यहां तक जाने में ले ली थी उतनी ये खत्म कर देगा। जित जिस रेट से इसका वेग बढ़ता घटता चला गया था यहां तक आने में, इस मैक्सिमम पॉइंट तक आने में, तो उसी रेट से इसकी वेग को फिर से क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा। यहां से यहां तक चलने में इसने जितनी दूरी तय की थी, ये बचे हुए समय में उतनी ही दूरी तय करेगा। अगर यहां से यहां तक चलने में टी सेकेंड लिया था तो ये भी टी सेकेंड लेगा। अगर ये मैक्सिमम हाइट तक जाने में आर रेंज कवर किया था तो ये भी आर ही कवर करेगा। अगर यहां से you velocity से गया था तो ये वापस से यहां पर you velocity से ही हिट करेगा। यहां से थीटा कोण बनाता हुआ गया था तो यहां से थीटा कोण बना करके ही मिलेगा। मतलब फर्स्ट हाफ में जो काम हो रहा है सेकेंड हाफ में भी सेम होगा। अब लगभग लगभग क्या, ऑलमोस्ट सभी पॉइंट्स आपको अब इसके क्लियर हो चुके हैं। अब हमको करना है इसको डेराइव। अब देखिएगा डेरिवेशन कितना आसान लगेगा। इसको क्या करते हैं ना, इसको बहुत सारी जगह पे बहुत सारे समय पे हम पढ़ते समय ये करते हैं, हम उठाते हैं और शुरू से ही सॉल्व करना शुरू कर लेते हैं, वो सॉल्व नहीं होता, फिर बाद में एक इमेज नहीं बनती, फिर दिक्कत आती। भाई सबसे बड़ी चीज जो हमारे Physics में है ना, भौतिकी में जो है ना, वो है हमारा इमेजिनेशन वाला पार्ट। हमारा ये जो कुछ यहां हो रहा है ना, ये सिर्फ तो लिख रहा हूं मैं, पता है क्यों? क्योंकि एक साथ दिखे हो कहां रहा है ये सब कुछ, इधर इधर इधर। तो आप बोलोगे ये तो आपको हो रहा है, हमें कैसे होगा भाई? तो साइंस की यही तो खूबसूरती है कि ये जो उस प्रोसेस से सोचेगा उस सबको होगी। भौतिकी को हमने यही तो कहा था ना, Physics को क्या कहा था हमने, यही तो कहा था कि हमारा Physics क्या है भाई। तो Physics ऐसा है, अगर सैद्धांतिक रूप से क्रमबद्ध तरीके से किसी प्रोसेस को अपनाएंगे तो सेम रिजल्ट पे पहुंचेंगे, चाहे वो बहुत बड़े साइंस के लीजेंड हो या फिर बहुत बड़े साइंटिस्ट हो या फिर हम स्वयं हो, हम भी उसी रिजल्ट पे पहुंचेंगे जहां पर वो पहुंचे थे। प्रोसेस सेम होनी चाहिए, सिद्धांत सेम होना चाहिए, लॉजिक सेम होनी चाहिए, कोई बदल नहीं सकता।
ये है हमारी खूबसूरती। किसकी? हमारी नहीं भैया, साइंस की। हाँ चलो आते हैं मुद्दे पे। मुद्दा क्या कह रहा था भाई? तो मुद्दा कह रहा था कि कुछ कुछ लिखना था, तो लिख डाला। क्या लिख डाला? लो, आरंभिक वेग दोनों का हमने देख लिया, u cos theta और u sin theta. त्वरण ax zero और ay जी देख, माइनस जी देखने को मिला, ax zero और ay जो देखने को मिला माइनस जी मिला, क्यों मिला ये बात भी समझ में आ गई। अब हमें कुछ दो एक बातें और कैलकुलेट करनी है, मैं जरा कैलकुलेट करता हूं, फिर हम आते हैं अपने फिर से अपनी स्लाइड्स पे। मैं आपको कहता हूं इसके लिए आप दो चीजें कैलकुलेट कर डालिए। क्या कैलकुलेट कर डालिए भाई? तो एक प्रारंभिक समय पर, ठीक है, वेग और किसी टी सेकेंड चलने पर, प्रारंभिक में पहले तो वेग और टी सेकेंड चलने पर कितनी दूरी तय हुई है इसको हम निकाल लेते हैं, क्षैतिज में कितनी और ऊर्ध्वाधर में कितनी। तो देखिए मैं ऐसा कहता हूं, मैं इक्वेशन लिख रहा हूं, मैं चाहता हूं सबसे फर्स्ट कि मैं कैलकुलेट कर लूं क्या भाई, तो जो यहां पर गिवन है कि Vx और Vy, इसको हम कैलकुलेट करके ले आते हैं, Vx और Vy को। तो देखिए गति के प्रथम समीकरण से, देखिए भाई घबराना नहीं है, इस इस टॉपिक को करते हुए बिल्कुल नहीं घबराना है और बहुत आराम आराम से धीरे धीरे से इसको पूरा कंप्लीट करना है, ठीक है। तो गति के प्रथम समीकरण से क्यों कंप्लीट धीरे धीरे करने को बोलो भाई, क्योंकि यहां पे एक छोटा सा भी कॉन्सेप्ट मिस हुआ और हमेशा का वो सरदर्द है, आप निकाल भी नहीं सकते हैं कि अरे यार पता नहीं कौन सी ऐसी एक कड़ी थी जो मेरे से छूट गई थी। इसलिए वीडियो को पूरा देखेंगे, कंप्लीट देखेंगे एंड प्रैक्टिस करके देखेंगे, ठीक है ना। खुद से एक बार सॉल्व करनी पड़ेगी ये करने के बाद, ठीक है। देखिए गति के प्रथम समीकरण से हमें पता है v equals to U plus A T होता है, होता है ना। तो अब देखिए मैं लिखता हूं क्षैतिज दिशा में, किधर निकालना है भाई मुझे, क्षैतिज दिशा में प्रारंभिक वेग, ध्यान से प्रारंभिक वेग की बात करें हम, इनिशियल वेलोसिटी की, क्षैतिज दिशा में। तो क्षैतिज दिशा में प्रारंभिक वेग कौन है भाई, तो ux है। तो मतलब मैं ये निकालना चाहता हूं, अगर मैं कहता हूं कि मैं यहां से निकालूं vx, ux ही लिखता हूं, ux, तो क्या लिखोगे भाई, तो आप कहेंगे ये होता है भाई u cos theta, है ना, ठीक है। अच्छा एक काम करो, लो आपके लिए लिखता हूं ऐसा, ux plus x t, यही होगा ना।
इस समीकरण से अगर मैं बात करूं तो क्या लिखेंगे, vx equals to ux plus axt, v equals to u plus at लिखा। अब ux की वैल्यू बताइए, तो ux की वैल्यू आप कहेंगे भैया होता है क्या था, u cos theta, तो मैं यहां पर लिख देता हूं कौन, u cos theta plus x, x, x zero है, क्षैतिज में जो त्वरण है वो जीरो है, तो ये जीरो टाइम्स ऑफ t यहां पर लिख भी लो, चूंकि ax की वैल्यू कितनी है जीरो, तो हो गई ना बात खत्म। Vx is how much, ये हो गया मेरा u cos theta। इन सभी को संभाल करके रखना पड़ेगा, ये बहुत सारे काम की चीजें। फर्स्ट इक्वेशन दे दी। इसी प्रकार किसके लिए निकालूं, तो इसी प्रकार ऊर्ध्वाधर दिशा में क्या निकालना है भाई, वही प्रारंभिक वेग। तो प्रारंभिक मैं vy लिख लेता हूं उसके लिए, चलिए तो vy equals to क्या लिखेंगे, तो uy plus ay times of t निकालिए uy की वैल्यू। तो uy की वैल्यू, y का जो घटक मतलब प्रारंभिक वेग का जो y दिशा में घटक था वो क्या था भाई, तो u sin theta. Ay कितना था, माइनस ऑफ g, तो माइनस ऑफ gt, ये हो गया मेरा vy की वैल्यू। ये बना लेता हूं मैं समीकरण नंबर दो। यानी दो इक्वेशन आई जहां से मुझे समझ में आ गया कि प्रारंभ में जब इसको मैंने u वेग पे थीटा कोण के साथ में फेंक रहा हूंगा तो क्षैतिज दिशा में जो वेग हो रहा होगा वो हो रहा होगा u cos theta, और ऊर्ध्वाधर में जो हो रहा होगा वो होगा क्या, u sin theta minus gt। जो ऊपर की तरफ में वेग हो रहा है यहां पर, यहां पे जो ऊपर की तरफ में वेग मिलेगा वो क्या मिलेगा, u sin theta minus gt। क्षैतिज में जो हो रहा है वो हो रहा है u cos theta। चलेगा इतनी सी बात? अगर इतनी सी बात चलेगी तो भैया अब हम दो इक्वेशंस और निकालते हैं। हम जरा बात कर लेते हैं किसकी, तो हम ऐसा कहना चाहते हैं, अगर हम फर्स्ट इक्वेशन से देखें, सेकेंड इक्वेशन से देखें, तो हम ऐसा कुछ कह सकते हैं क्या, सेम डायग्राम सेम ग्राफ के लिए क्या भाई, तो मैं कहना चाहता हूं गति के द्वितीय समीकरण से, किससे भाई, गति के द्वितीय समीकरण से। गति का द्वितीय समीकरण कहता है भैया s equals to U T plus half A T square. अब मैं इससे कहता हूं कि क्षैतिज दिशा में, क्षैतिज दिशा में तय की गई दूरी। हम कुल दूरी की बात नहीं कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ हम तय की गई दूरी, नॉर्मली एक इक्वेशन बनाना चाहते हैं बस। तो क्षैतिज दिशा में यहां पे आप कितना चले, तो क्षैतिज दिशा में आप कहेंगे x is equals to u x plus half of a x t square, यही चले ना क्षैतिज में। क्षैतिज में क्या चले, u x t plus half of a x t square. तो क्षैतिज दिशा में ये x is equals to u x की वैल्यू अभी हमने क्या देखी हुई है, देखिए ux की वैल्यू क्या है, u cos theta, ux की वैल्यू u cos theta और ax की वैल्यू जीरो। तो मतलब यहां पर मैं लिख सकता हूं ना, क्या लिख सकता हूं भाई, तो मैं लिख सकता हूं u cos theta times of t plus half of ax की वैल्यू कितनी है भाई, zero times of t square. चूंकि ax is equals to how much, zero, and ux is equals to how much, तो u cos theta, ये हमको पता है। तो x equals to how much, x equals to मुझे मिल गया simply u cos theta times of t। ये क्या मिल गया, u cos theta times of t। दो इक्वेशन वहां बनाई थी, इक्वेशन नंबर थर्ड आ गई यहां पर। सिमिलरली ये क्षैतिज दिशा में तय की गई दूरी थी, अब मैं निकालना चाहता हूं यहां से ऊर्ध्वाधर दिशा में, ऊर्ध्वाधर दिशा में। तो ऊर्ध्वाधर दिशा में अगर विस्थापन निकालेंगे, तय की गई दूरी को एक काम करूं क्या, मैं विस्थापन लिख देता हूं यार, थोड़ा ज्यादा अच्छा लगेगा। ऊर्ध्वाधर दिशा में आप विस्थापन बताएंगे तो क्या लिखेंगे भाई, फॉर्मूला तो सेम है, लेकिन इसके लिए बन जाएगा क्या, y is equals to u y t plus half of minus of g t square. इसमें तो कोई एतराज नहीं होना चाहिए। जब मैं ऊर्ध्वाधर की बात करूंगा, जब मैं किसकी बात कर रहा हूं, ऊर्ध्वाधर की बात कर रहा हूं, तो ऊर्ध्वाधर दिशा में ay की वैल्यू कितनी है, माइनस ऑफ जी, तो माइनस ऑफ जी टी, ठीक। तो मतलब आ जाता हूं मैं अपनी जगह पे एंड हम बात कर लेते हैं अब। तो इसकी वैल्यूज रखना शुरू करिए, क्या रखेंगे भाई, तो आप कहेंगे u y का मतलब होता है u sine theta times of t plus, अब प्लस क्या, माइनस से लिख देता हूं, minus half of g t square. इसका कारण कौन है भाई, तो u y is equals to है u sine theta, मतलब ऊर्ध्वाधर दिशा में प्रारंभिक वेग का कंपोनेंट, एंड जो g था वो कैसा था भाई, तो नेगेटिव ऑफ g था। ये यहां से मुझे फाइनली नीचे लिख रहा था मैं u sine theta minus half of g t square, ये मेरे को एक समीकरण और मिल गई, इसको मैंने कह दिया समीकरण नंबर थर्ड। यानी कुल मिलाकर के मुझे चार इक्वेशंस मिली हैं। उन चारों इक्वेशंस को एक जगह रखता हूं ताकि मुझे हेल्प मिलेगी सॉल्व करने में, ठीक है। तो क्या क्या इक्वेशंस मिली भाई, तो फर्स्ट इक्वेशन है मेरे पास vx equals to u cos theta, Vx equals to u cos theta और vy equals to u sin theta minus gt। And यहां पर दो इक्वेशन और मिले, थर्ड या फोर्थ कहता हूं, this is fourth, y equals to u sin theta minus half of gt square. चलिए यहां तक की बात अगर आपको समझ में आई है तो हम आते हैं अपने ओरिजिनल जगह पे और काम करते हैं भैया क्या। तो vx equals to u cos theta और t समय के बाद में वेग अगर निकालें तो vy equals to क्या लिखेंगे, u sin theta minus gt। ये अभी हमने कैलकुलेट कर लिया। अब बढ़ते थोड़ा सा और आगे, तो भाई अब शुरू करना है हमें क्या, तो हमें शुरू करना है ट्रेजेक्टरी के लिए समीकरण। तो हमने पहले तो निकाल लिया x equals to क्या, u cos theta, और y equals to मिल गया u sin theta minus half of gt square. ये चार इक्वेशंस हमने अभी कैलकुलेट कर ली, ठीक है। अब क्या बात करना है भाई, तो अब हमें शुरू करना है कि भाई टोटल जो y निकलेगा, मतलब उसका जो पाथ है वो परवलयाकार होता है, ये प्रूफ करना है, ठीक है। इस ट्रेजेक्टरी के लिए जो इसका पाथ है वो कैसा होता है, परवलयाकार होता है, इस बात को हमें करना है प्रूफ। तो मैं यहां पर लिखता हूं प्रक्षेप्य के पथ के लिए, ये अब डेरिवेशन है प्रक्षेप्य के पथ के लिए। तो प्रक्षेप्य के पथ के लिए हमें जो कुछ वैल्यूज मिली है उसके अकॉर्डिंगली हम क्या कह सकते हैं भाई, तो प्रक्षेप्य के पथ के लिए मेरे पास जो y की वैल्यू आई है, क्यों y की वैल्यू की बात करूंगा, तो y की वैल्यू की इसलिए बात करूंगा कि मुझे इस प्रक्षेप्य का पथ निकालना है, इसका पथ निकालना है। तो इसका पथ निकालना मतलब क्या भाई, इसका रास्ता जो निकालना यानी y वाली जो इक्वेशन आई थी उसी से निकलेगी। जो y दिशा में, जो y की दिशा में ये किसकी इक्वेशन है, y equals to u sin theta minus half of gt square जो मैं निकाल रहा हूं, ये किसकी इक्वेशन है? तो ये जो इक्वेशन है भाई ये है ना ऊर्ध्वाधर दिशा में विस्थापन, और हमें यही तो निकालना, ऊर्ध्वाधर दिशा में क्या विस्थापन है। तो ऊर्ध्वाधर दिशा में विस्थापन जो आपको देखने को मिल रही है वो मिल रही है y equals to u sin theta minus g t square. मैं यहां पे एक छोटा सा काम करके ले आता हूं कि चूंकि हमें पता है x equals to u cos theta times of t, u cos theta times of t, यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं, मैं यहां पे लिख लेता हूं u cos theta times of t and जो y है, मैं कुछ नहीं कॉपी कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ, मैं यहां से आपके लिए सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहा हूं, कॉपी कर दे रहा हूं ताकि ये u sin theta minus half g t square, u sin theta minus half g t square, तो मैं यहां लिख सकता हूं u sin theta minus half g t square. ये मेरा समीकरण नंबर थर्ड था, ये मेरा समीकरण नंबर फोर्थ है, ठीक है ना। अब मेरे को यहां से शुरू करना है काम, ये सिर्फ रेफरेंस के लिए है, पीछे वाले स्लाइड से हम उठा करके ले आ रहे हैं जो हमने सॉल्व किया। यहां से काम शुरू करेंगे। जब आप कॉपी में करेंगे तो इतनी परेशानी नहीं होगी, आपको सिंपली दिख रहा होगा। यहां पे हम प्रक्षेप्य के पथ के लिए बात कर रहे हैं, मतलब हम कहना चाह रहे हैं कि भाई प्रक्षेप्य का पथ जो होता है वो कितना होगा, तो y equals to u sin theta minus half of g t square, ये प्रोजेक्टाइल का पथ होगा।
लेकिन इसमें एक छोटा सा काम करना पड़ेगा, चूंकि समीकरण तीन से x इक्वल्स टू हमें पता है कौन, u cos theta times of t, तो यहां से t का मान निकालेंगे तो क्या मिलेगा, x upon u cos theta is equals to t, ये चलेगा। तो अब लिखता हूं मैं t का मान समीकरण कौन सा ये ये चौथा समीकरण, समीकरण चार में रखने पर, तो t का मान समीकरण चार में रखिए, समीकरण चार में रखेंगे t का मान तो क्या मिलेगा, y equals to u sine theta, ठीक है, y equals to u sine theta, अच्छा u sine theta times of t भी तो होगा, ठीक है ना। एक यहां पर देखिए, यहां पर भाई ये t भी तो रहेगा, ये t u sine theta times of t minus half, ये थीटा t t रहेगा भाई, है ना। ये एक t छूटने का कारण भैया बहुत सारी गड़बड़ी हो जाएगी, यहां पर ये t तो आएगा ही, u sine theta times of किसको लिखना है भाई, t, तो t क्या है, x upon u cos theta, तो t की जगह x upon u cos theta minus of half g t square. Half g t square का क्या तात्पर्य भाई, तो हाफ जी टी स्क्वायर को तो g को तो एज it is छोड़ दीजिए, टी स्क्वायर की जगह तो सब कुछ रखनी पड़ेगी कौन, x upon u cos theta का, u cos theta का स्क्वायर। मतलब फाइनली जो मेरे को y मिला वो क्या मिला, वो मिला मेरे को u sin theta, ठीक है, into x upon u cos theta minus half of g x upon u cos theta का स्क्वायर। अब मैं यहां पे एक छोटू सा काम कर सकता हूं, मैं क्या कह सकता हूं, जरा इसको एक कंपैरिजन लेंगे, क्या कंपैरिजन है हमारे पास, तो मैं इसको कहता हूं थोड़ी देर के लिए देखिए, ये साइन अपॉन कॉस, ठीक है ना, u से u cancel हो गया, तो y इक्वल्स टू क्या लिख सकता हूं मैं, u से u cancel, sine upon cos का मतलब क्या हो गया, tan theta, मतलब x tan theta, x tan theta one upon two times of g, इसको लिखता हूं ऐसे, g upon u square cos square theta times of x square, मंजूर है। अब क्या कर दूं भाई, तो मैं एक आपको छोटी सी बात सिखाता हूं यहां पे, ये हो गया हमारा कंप्लीट काम, लेकिन इससे मुझे समझ में थोड़ा कम आ रहा है कि भैया ये जो कह रहे हैं प्रक्षेप्य का पथ कैसा होगा, वो क्या क्या समझूं मैं, इसे क्या समझ आ रहा है। तो मैं इसको कुछ काम कर लेता हूं। मैं ऐसा कहता हूं आपसे कि मान लीजिए जबरन का है ना, माना t equals to Tan theta is equals to मान लीजिए ए, और सिमिलरली आपसे ये कह दूं मैं कि यहां पर कहिए कि भाई g upon two u square cos square theta, ये जो पूरा मान है g upon two u square cos square theta, ये जो पूरा मान है, इस मान को आप कह दीजिए भैया कि ये है मेरा b, ये तो चलेगा। तो ये इसको क्या लिख सकता हूं, अतः y equals to how much, x तो है tan theta की जगह पे a, तो क्या आ जाएगा ax माइनस, ठीक है भैया लगा लिया माइनस, ये पूरा जो g upon two u square cos square theta उसकी जगह पे लिखना b, तो ये क्या मिल गया बी एक्स स्क्वायर। तो ये अल्टीमेटली अगर आप देखते हैं कि y equals to a x minus b x square, b x square में भी कौन भैया, तो ये जो स्क्वायर जो दिख रहा है ये ये कहता है कि ये जो पथ है कौन है, परवलयाकार है। इसका अगर देखते हैं तो समीकरण का समीकरण का अधिकतम जो घातांक है, ऐसे देखते हैं ना भाई, अधिकतम घात जो है वो कितना है, दो है, यानी वर्ग है, यानी ये एक वर्ग समीकरण है। ये कैसा है, एक वर्ग समीकरण, और वर्ग समीकरण का अतः वर्ग समीकरण का जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है भाई, परवलयाकार। मतलब अब मैं फाइनली यहां पे कह सकता हूं क्या कि अतः प्रक्षेप्य का पथ किसको फॉलो कर रहा है, y equals to a x minus b x square को निर्देशित कर रहा है। अतः पथ परवलयाकार है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, अतः पथ परवलयाकार है। यह हो गई आखिरी स्टेटमेंट। इस लाइन से मुझे समझ में आ गई कि ये जो इसका प्रोजेक्टाइल मोशन जो पथ है वो कैसा है, परवलयाकार। तो ये हमने जो इनिशियली इसके लिए रखा था ये हमने कैलकुलेट कर लिया। यहां तक में तो अब कोई समस्या कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए। एंड ये बात अगर क्लियर हो गई तो हम आते हैं अपने यहां पर। तो हमें क्या मिला, y equals to u sin theta dot x upon u cos theta minus half g x upon u cos theta का स्क्वायर। यह क्या है भाई, तो ये देखिए ना x का मैक्सिमम घात कितना है, दो है, मतलब यह परवलीय समीकरण है जिसे ट्रेजेक्टरी समीकरण कहते हैं, है ना। इसको ट्रेजेक्टरी का मतलब क्या, पाथ, रास्ता जिसमें चल के गया था। ये है मेरा ट्रेजेक्टरी इक्वेशन, चलेगा। अब अगर इतनी सी बात समझ में आई है तो मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं और अब मैं कैलकुलेट करके देता हूं आपको क्या भाई, इसका उड्डयन काल। उड्डयन काल का मतलब क्या, टाइम ऑफ फ्लाइट, कितनी देर तक यह हवा में रहा।
ये जो है उड्डयन काल का मतलब समझिए, उड्डयन काल का मतलब यह है ये कितनी देर तक इस हवा में रहा, इसको हमें निकालना है। तो टाइम ऑफ फ्लाइट निकालने के लिए, उड्डयन काल निकालने के लिए बहुत आसान सा काम है। मैं दो चीजें यहां पर आपको एक साथ सिखा देता हूं, उड्डयन काल भी कि ये इतने में कितना टाइम लगा, और एक पॉइंट मैं आपको सिखा दे रहा हूं यहीं के यहीं कि भैया इसके लिए मैक्सिमम हाइट कितना कंसीडर हो। ये दो चीजें आप कैलकुलेट करके लाते हैं। एक तो ये कौन भाई, ये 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 मैक्सिमम हाइट कितना हुआ और ये चलने में कितना समय लगाया, मतलब उड्डयन काल और हाइट, ये दो चीजें मुझे करनी है अब कैलकुलेट। उड्डयन काल करनी है और हाइट कैलकुलेट करनी। मतलब मैं यहां पर आपके लिए बना लूं, मैं कहता हूं मुझे निकालनी है अभी टाइम ऑफ फ्लाइट, ठीक है। क्या कहते हैं भाई, उड्डयन काल। उड्डयन काल का मतलब कितनी देर तक हवा में उड़ा। तो भाई उड्डयन काल निकालने के लिए सबसे बेहतर तरीका है, ठीक है, y इक्वल्स टू जो हमको इक्वेशन मिली थी, क्या भाई मैं लिख लूं क्या direct, u sin theta times of t minus half of g t square. Y equals to तो हमें यही मिला है ना, ये देखिए y equals to u sin theta times of t minus half g t square. मतलब मैं यहां पे लिखता हूं समीकरण चार से, मैं यहां पर ऊपर लिख भी देता हूं समीकरण चार से, क्योंकि जब आप कॉपी में बना रहे होंगे तब तो आपको इजीली सब दिख रहा होगा। समीकरण चार से ये मुझे पता है। अब मैं यहां पर लिखता हूं क्या भाई कि dy upon D T, dy upon D T का मतलब क्या, मैं यहां पे कैलकुलेट करना चाहता हूं इसका वेग। क्या कैलकुलेट करना चाहता हूं, वेग। Dy upon D T का मतलब क्या हो गया भाई, तो ये हो गया वेग हो गया। वेग कैसे निकली भैया ये, तो वेग मतलब क्या होता है, विस्थापन बटा में समय। ये y क्या है, विस्थापन, और इसको टाइम से डिवाइड कर दीजिए, विस्थापन बटा में समय, ठीक है ना। क्या कर दिया मैंने इसको, विस्थापन बटा में समय। तो ये क्या मिल जाएगी लाइन बताइए, differentiation of d upon d t of ये पूरी line u sine theta t minus of half of g t square. ये आसान तरीका है, इसलिए मैं डिफरेंशियल मेथड भी यूज कर ले रहा हूं आपके लिए। अब क्या बन जाएगा भैया, देखिए d u sine theta times of t upon d t, दोनों को बांट देना होता है, minus d upon d t times of one upon two times of g t square. अब डिफरेंशिएशन का क्या गुण होता है भाई, तो डिफरेंशिएशन का गुण होता है कि यहां जो लिखा है इसी में हमको परिवर्तन लाना है, बाकी सब कांस्टेंट है। मतलब ये हो गया डिफरेंशिएशन कैसा, u sine theta, u sine theta dt upon में dt माइनस ये t में सिर्फ परिवर्तन, बाकी सबको बाहर कीजिए, तो one upon two जी को रख लेता हूं ऊपर यार, g upon two D two upon में डी टी, यही बनेगा ना। अब देखिए डिफरेंशिएशन कितना आसान होता है। डिफरेंशिएशन dt का कितना होता है भाई, dt by D T है तो वन हो गया। ये कितना आ गया मेरे पास आया dy upon में dt, ये मेरे पास में जो मिल रहा है vy मिल रहा है, वर्टिकल वेलोसिटी मिल रही है। इसको क्या लिखूंगा, ये लिखूंगा vy है, वर्टिकल वेलोसिटी, ऊर्ध्वाधर वेलोसिटी, ऊर्ध्वाधर वेग। तो ये कितना मिल रहा है भाई, तो ये मिल रहा है देखिए u sin theta, कितना मिल रहा है ये u sin theta, dt upon dt कितना हो गया one minus g upon t, two नीचे आ जाएगा और ये बन जाएगा t। कैसे निकलता है देखिए, differentiation of x to the power n अगर आपको दिया हो तो इसका रूल है n को नीचे उतारिए, पावर एक से माइनस कर दीजिए। तो मेरे पास दिया था differentiation of d2 upon में dt, तो इसका मतलब क्या, पावर को नीचे उतारा, पावर को एक से कम किया, मतलब ट्वाइस ऑफ t। ठीक है, चलिए अगर इतनी सी बात आपको समझ में आई है तो मैं इसको हटाता हूं एंड मैं इसमें अब आगे बढ़ जाता हूं। इसके दूसरे तरीके भी है, मैं उसकी भी डिस्कशन करूंगा भाई। एक तो डिफरेंशिएशन मेथड हो गया, और भी तरीके, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका डिफरेंशिएशन नहीं भी बनेगा तो भी चिंता मत कीजिएगा, मैं अभी सिखा रहा हूं आपको। ये क्या बन गया, u sin theta minus, ये टू से टू कैंसिल हो गया, अल्टीमेटली क्या मिल गया आपको, आपको मिल गया vy equals to u sin theta minus g t. ये क्या मिल गया, vy equals to u sin theta minus g t. अब मुझसे पूछा गया था टाइम पीरियड, तो देखिए अधिकतम ऊंचाई पर, अधिकतम ऊंचाई पर vy की वैल्यू कितनी हो जानी चाहिए, जीरो, तथा अधिकतम ऊंचाई जाने में लगा हुआ समय, इसको मान लेता हूं मैं t। देखिए ध्यान से, मैं सिर्फ आपसे यह कहना चाह रहा हूं जो अभी अपन ने एक्सप्लेन किया था, किस बात के लिए भाई, कि ये मैक्सिमम हाइट पे जब जा रहे हैं तो देखिए ना ये वेलोसिटी कितनी हो गई, जीरो। ये अधिकतम ऊंचाई पे जब आ चुके हैं तो वेग कितना हो चुका है भाई, जीरो हो चुका है इसका वेग। अब ये वेग जीरो हो चुका है कब, अधिकतम ऊंचाई। मैंने एक चीज सिखाई अभी कि यहां से यहां तक जाने में, यहां से यहां तक जाने में जो टाइम लग रहा है टी, वही उतना टाइम लगेगा यहां से यहां तक आने में। तो मैं ये टी निकाल लेता हूं, ये टी निकल जाएगा। मैं क्या करूंगा, टोटल टाइम कितना चाहिए भाई, तो ट्वाइस ऑफ टी, जाने में प्लस आने में, खत्म बात। तो मैं इसके जरिए काम कर सकता हूं। ठीक है, चलिए शुरू करता हूं मैं। देखिए मुझे कैलकुलेट करना है इस वैल्यू को, ठीक है ना। और एक बात कि बीच की चीजें अगर आपको दिख रही है यहां पे, तो भैया बीच की चीजें हटा क्यों नहीं रहे थोड़ा सा, तो भैया उसको हटाना इसलिए जरूरी नहीं समझते क्योंकि वो बीच की चीजें ही आपको अभी बार बार रेफरेंस में काम आने वाली है। हम वहीं से तो रेफर कर रहे हैं। आप पहली बार, मतलब क्लास 11th में आने के बाद भी पहली बार एक अच्छा ढंग का डेरिवेशन पढ़ रहे हैं, जहां पे आपको थोड़ी सी लेंथ देखने को मिल रही है कि कई सारी वैल्यूज कैलकुलेट करनी है। और हमारी Physics ऐसी है भाई, यहां पे एक टॉपिक स्टार्ट हुआ था, क्या यू एक चलना शुरू किया था एक कोण बना करके, उसी से ये पूरी बातें शुरू हुई कि भैया वो मैक्सिमम विस्थापन कितना हो जाएगा, अधिकतम ऊंचाई कितनी गेन करेगी, समय कितना लेगा, रेंज कितना आएगा, सब कुछ। अभी और भी कैलकुलेशंस लेनी है। आइए एक एक करके हम समझते हैं, फिर एक साथ हम आखिरी में सबको कंपेयर कर लेंगे तो एक बार में आ जाएगी। ये मुझे मिल चुकी है, क्या जाने में लगा हुआ समय टी चाहिए तो टी निकालिए यहां से, कितना हो गया, वी वाई की वैल्यू हो गई भैया zero, u sine theta minus G T. तो अगर इसको gt को इधर ले आ दीजिए तो gt equals to u sine theta आपको देखने को मिल जाएगी। तो t इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा भाई, तो आप कहेंगे u sine theta upon में मिल जाएगा g। क्या मिल जाएगा, t sine theta upon g। ये किसमें, आधा दूर चलने में। अब मैं कह सकता हूं क्या, कुल समय, कुल समय अर्थात t, अर्थात इसी चीज को मैं क्या लिख सकता हूं, इसी को मैं लिख सकता हूं उड्डयन काल, उड़ने में कितना समय लगा, तो कुल समय कितना, उड्डयन काल टी। टी किसके बराबर है भाई, तो टी है ट्वाइस ऑफ टी के बराबर, स्मॉल टी मतलब जाने में प्लस आने में, तो कितना हो गया ये capital T equals to two u sine theta upon में जी। तो एक वैल्यू यहां पर और आ गई, एक वैल्यू यहां पर और आ गई। तो इसको कुछ जो भी इक्वेशंस चल रहा है उसी के अकॉर्डिंगली इसको नाम दे देते हैं। यहां पर चार इक्वेशन हो गई थी, इसको मैंने इक्वेशन नंबर दे देता हूं पांच, इसको मैं इक्वेशन नंबर दे देता हूं कितना, छह। देखिए भाई अभी कंटिन्यूटी में ही चले जा रहे हैं। अब यहां तक कि तो हमें बात समझ में आई, कुल, कुल कितना समय लगेगा चलने में उसको भाई, तो two u sine theta upon में जी। कितना समय लगा, two u sine theta upon में जी। चलिए अब थोड़ी सी और हम बात करते हैं उड्डयन काल के लिए। जब हम बात कर रहे थे तो अगर आप हमसे कहते हैं कि भैया हमें वो जो डिफरेंशिएशन वाला मेथड था वो समझ में नहीं आया, तो कोई और तरीका है क्या, तो कोई और तरीका कैसे निकालें भाई, तो कोई और तरीका देखिए, y इक्वल्स टू हमें क्या लाइन मिली थी, y इक्वल्स टू हमें मिला था u sin theta, ठीक है, क्या मिला था, y equals to u sin theta.
times of t minus of half g t square, ये रख लीजिए। अब मैं कहता हूं क्या भाई कि जो y है, है ना, ये अधिकतम ऊंचाई पर इसका विस्थापन कितना है, तो विस्थापन हमने कह दिया कि भैया जीरो। विस्थापन कितना हो गया, विस्थापन जो हो गया वो हो गया y जो हो गया वो हो गया भैया जीरो, तो इसको कर दीजिए जीरो। ये तरीका अलग है उससे, उसमें हम वेग को जीरो करते अर्धकाल पे निकाल दिए। पूरे जर्नी में, पूरे जर्नी में मतलब क्या, आप भैया यहां से चलना शुरू किए थे और वापस यहीं आ गए ना, तो आपकी जो ऊर्ध्वाधर विस्थापन है वो कितनी है, ऊर्ध्वाधर विस्थापन जीरो है ना, जहां से चले और वापस उसी धरातल पे आ गए। तो दोनों अगर जी, ये जीरो हो गया, मतलब zero equals to u sine theta times of t minus half of g t square. G t square को इधर लाइए तो half of g t square is equals to आपको देखने को मिल जाएगा क्या, तो यहां से आपको मिल रहा है u sine theta times of t. तो एक टी से ये एक टी कैंसिल हो गया, टू को उधर भेजा दीजिए तो g t is equals to क्या मिल गया, टू you sine theta. तो टी इक्वल्स टू क्या मिल गया भाई, टी मिल गया two u sine theta upon में g, two u sine theta upon में जी। ये सीधे टोटल टाइम पीरियड मिल गया। क्या मिल गया, टोटल टाइम पीरियड। मैंने बोला ये सेकंड मेथड है, ये टाइम पीरियड निकालने का कौन सा मेथड हो गया, ये सेकंड मेथड हो गया। और फर्स्ट मेथड जो देखा ये अपना ट्रेडिशनल मेथड है भाई, यही निकाला जाना चाहिए कायदे से। गलत है क्या वो पहला जो निकाला, जो सेकंड मेथड निकाला? नहीं भाई, गलत कोई भी नहीं है, ऐसा नहीं कोई गलत कोई सही, बस हाँ ये हमारा एक्चुअल मेथड है जिसके जरिए हम निकालते हैं, जिसमें हम कैसे निकाल रहे हैं, हम ये निकाल रहे हैं कि अधिकतम ऊंचाई पे उसका वेग जीरो हो गया, तो आधे दूर तक चलने में उसने जो टी लिया उससे हमें ये कैलकुलेट होकर के मिल गई। लेकिन यहां पर हम कैसा ले रहे हैं, हम कह रहे हैं कि आधे वाधा कुछ नहीं, टोटल टाइम पीरियड निकाला ना, यहां से चले और यहीं पर आकर के गिर गए, मतलब जो वर्टिकल है ना, ये ऊर्ध्वाधर जो विस्थापन हुआ है, ये ऊर्ध्वाधर विस्थापन जीरो है। अच्छा, तो ये आधा दूर चलने में कितना टाइम लगाया था भाई, यहां से यहां तक चलने में जो टाइम लगा था ये टी, ये निकाल के दीजिए, तो ये टी कितना हो जाएगा भाई, कैपिटल टी अपॉन में टू, इसका आधा कर दीजिए तो ये क्या मिलेगा, you sine theta upon में जी। क्या आंसर में कोई अंतर आ रहा है क्या? तो आप कहेंगे नहीं भैया आंसर में कोई अंतर नहीं आ रहा, आंसर सेम। दोनों मेथड क्लियर है ना। चलिए, मैंने आपको बोला था भाई कि हम कुछ भी छोड़ेंगे नहीं, हम एक भी कॉन्सेप्ट नहीं छोड़ने वाले, हम आपके लिए जितने भी पॉसिबल वेज है, जितने भी तरीके सब लेकर के आएंगे। भाई अगर आपको उस मेथड से जाना है जहां पे हम डिफरेंशिएशन करें तो उससे जाइए, बिल्कुल बेशक जाइए, वो डिफरेंशिएशन वाले मेथड की अप्रोच रखिए, वो अप्रोच बहुत अच्छी है। ये क्या गड़बड़ था क्या? नहीं, ये भी सही है, ये भी चलेगा, इसमें भी कोई तकलीफ नहीं, लेकिन वो अप्रोच ज्यादा बेहतर है, ऐसा मैं कहूंगा। डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन जब आपके दिमाग में चलने शुरू हो जाएंगे इस तरीके से, तो हमारी ये Physics में बहुत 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 ही ज्यादा सिंपल हो जाएगी, ठीक है ना। सिंप्लिसिटी पे जो है वो आप ऐसा मत सोचिए कि जो कॉम्प्लेक्शन आ रहा है वो कॉम्प्लेक्शन आपको परेशान करने के लिए आ रहा है, नहीं, वो कॉम्प्लेक्शन आ रहा है ताकि आपको कहीं कोई डाउट ना हो, कोई क्वेश्चन मार्क खड़ा ना हो।
इससे भी कर सकते हैं, उससे भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी। आगे बढ़ता हूं मैं जरा। अब मैं बात करना चाह रहा हूं क्षैतिज परास की, जो हॉरिजॉन्टल रेंज है मैं उसकी बात करना चाहता हूं। मैं हॉरिजॉन्टल रेंज की अगर मैं बात करूंगा तो मैं क्या कह सकता हूं भाई, तो हॉरिजॉन्टल रेंज निकालना बहुत ही आसान सा काम है। देखिए हॉरिजॉन्टल रेंज निकालने का मतलब क्या है, मैं वापस से बार बार देखिए मुझे इस डायग्राम पे तो आना ही पड़ेगा, अदरवाइज हम काम कर नहीं पाएंगे। कैसा भाई, मैं ये कहना चाह रहा हूं, देखिए क्या ले लिया जाए, क्या ले लिया जाए, ये ये ले लिया जाए। चलिए ये देखिए हॉरिजॉन्टल रेंज का मतलब जब तक वो उड़ रहा था हवा में, तो हवा में उड़ते समय इसने यहां से यहां तक की कुछ ना कुछ तो दूरी तय की ना। ये जो दूरी है ना, इसी को मैं डिनोट कर रहा हूं किससे, आर से। क्षैतिज परास, हॉरिजॉन्टल रेंज का मतलब क्या, क्षैतिज परास। क्षैतिज परास कैसे निकालेंगे आप खुद से बताइए। ये क्षैतिज में कितना चला, तो मैं कहता हूं भाई क्षैतिज वेग कितना था, तो मैंने कहा क्षैतिज वेग था you cos theta. क्षैतिज वेग कितना था, क्षैतिज वेग था you cos theta. और टाइम कितना लगा यहां तक पहुंचने में, तो टाइम अभी हमने निकाला, ठीक है। तो देखिए मैं आता हूं इसी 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 के जस्ट आगे, मैं इसीलिए पूरी वैल्यूज रखते चल रहा हूं। T equals to two u sine theta upon में जी। T equals to मैंने क्या निकाला, T equals to मैंने निकाला two u sine theta upon में जी। चलिए अब ये मैंने सिर्फ रेफर करने के लिए, अपने खुद के लिए रेफरेंस के लिए मैंने ये पॉइंट रखा हुआ है। इक्वेशन नंबर कितना था भाई, इक्वेशन नंबर सिक्स। तो मैं कह सकता हूं ये इक्वेशन नंबर सिक्स है मेरा। मैं अब यहां से आपको शुरू करता हूं। मैं कहता हूं क्या भाई, क्षैतिज परास की बात। क्षैतिज परास I think आपको समझ में आ गई है बात कि भैया ये जब चल करके गया यहां से यहां पहुंचा, तो यहां से यहां तक की जो ये दूरी थी ये कितनी थी, इसकी हम बात कर रहे हैं, सॉरी are, इसकी हम बात करना चाहते हैं। तो क्षैतिज परास कैसे निकलेगा, तो मैंने यहां पर कहा है ना कि यहां से जो है एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में ये यही चीजें बन रही थी। चलिए बहुत आसानी से यहां पे मैं ये कह रहा हूं कि भैया जो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में है वो है you cos theta, यही है ना you x, और ये है यू. तो मैं ये कहता हूं भैया कि इसको चलने में क्षैतिज परास जब मुझे निकालनी है, अल्टीमेटली मुझे दूरी निकालनी है, तो मुझे पता है ना वेग बराबर क्या होता है भाई, तो होता है विस्थापन बटा में समय। मुझसे मांगा जा रहा है विस्थापन, तो विस्थापन बराबर क्या कहिएगा आप, तो आप कहेंगे भैया आप निकालो ना वेग गुणे समय, क्या तकलीफ है, चलो निकाल दिया। मतलब मैं कैसे कह सकता हूं परास बराबर क्या हो जाएगा भाई, तो परास बराबर हो जाएगा मेरा क्षैतिज, ये कौन सा परास निकालने के लिए बोले भाई, क्षैतिज ही, तो क्षैतिज परास बराबर क्षैतिज वेग इंटू उड्डयन काल।
क्षैतिज वेग इंटू उड्डयन काल। अब क्या है क्षैतिज वेग, तो क्षैतिज वेग मुझे पता है भैया है ux, उड्डयन काल कितना है भाई टी, ux की वैल्यू क्या है भाई, तो यह है u cos theta, t की वैल्यू क्या है भाई, तो यह है two u sine theta upon में g। क्या है two u sine theta upon में g। इसको हटाता हूं और मैं यहां से बात करना शुरू करता हूं। थोड़ी सी यहां पर कैलकुलेशन लगेगी। इसको भाई कहते हैं हम रेंज, are से लिखते हैं, रेंज कहते हैं इसको। तो r इक्वल्स टू कुछ आपको देखने को मिल रहा होगा u इंटू you क्या लिख दो, u स्क्वायर, मंजूर है। Two sine theta cos theta into two sine theta cos theta upon में चल रहा है भैया हमारा g। अब एक बात सिखाता हूं मैं, ये हमारा एक फॉर्मूला है two sine theta cos theta is equals to होता है साइन टू थीटा। ये फॉर्मूला है भाई, two cos theta sine theta का क्या होता है फॉर्म, साइन टू थीटा का फॉर्मूला। तो मतलब ऊपर क्या देखने को मिल गया, रेंज, रेंज मिल गया मेरा u square sine two theta upon में g, u square sine two theta upon में g, u square sine two theta upon में g, u square sine two theta upon में जी। ये मिल गया मेरे को क्या, हॉरिजॉन्टल रेंज, क्षैतिज परास। ठीक, चलिए अब इतनी सी बात हो गई तो थोड़ी बहुत और कुछ कुछ इससे कंक्लूजन्स निकालने हम उसकी भी बात करते हैं। आइए अब बात करता हूं मैं अधिकतम ऊंचाई की, मैक्सिमम हाइट कहां तक गया। तो मैक्सिमम हाइट निकालने के लिए क्या करेंगे भाई, तो मैक्सिमम हाइट निकालना भी आसान है। मैक्सिमम हाइट देखिए सबसे सिंपल सा काम है। आप एक काम करिए कि भाई मैक्सिमम हाइट निकालने के लिए जब मुझे पता है कि फाइनल वेलोसिटी जो है वो कितनी आनी चाहिए भाई, फाइनल वेलोसिटी आनी चाहिए जीरो। ठीक है, तो थर्ड इक्वेशन में चलते हैं। थर्ड इक्वेशन क्या कहती है भाई, v square is equal to u square plus two a s. अब मेरे को मैक्सिमम हाइट पे बात करनी है, मेरे को बात करनी है कहां पे, मेरे को बात करनी है ये मैक्सिमम हाइट पे, यहां पे। मैक्सिमम हाइट कब होगा, जब फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाए यहां पर जीरो। यहां पर अधिकतम ऊंचाई कहेंगे ना आप, क्योंकि अब इसके बाद क्या होना है, इस बॉल को अब नीचे गिरना है। तो मैं इसको लिख सकता हूं क्या भाई, इसको मैंने लिख दिया क्या जीरो। ये u cos theta, sorry u vertical axis में सब कुछ चल रहा है, तो वर्टिकल एक्सिस में कितना हो जाएगा, इसको ऐसा ही लिख लो, मैं इसको लिखता हूं वी वाई के square is equal to u y का square plus two g s लिखना है। ये क्या है, ए की जगह पे क्या आ जाएगा भाई, माइनस ऑफ जी, और हाइट को मान लेता हूं मैं कह देता हूं एच, ये जो हाइट है कितना है ये मैं कह देता हूं एच। तो मैं क्या लिख सकता हूं, मैं ये कह सकता हूं ना कि अधिकतम ऊंचाई पर, अधिकतम ऊंचाई पर Vy जो है वो कितना हो जाएगा, जीरो। अधिकतम ऊंचाई पर Vy जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, जीरो। ये Vy जो है ये हो गया जीरो, खत्म। कोई भी बॉल के लिए देख लीजिए, जब आप एक गेंद को ऊपर फेंकिए अधिकतम ऊंचाई पर होगा तो क्या होगा भाई, उसका वेग जैसे ही आपने फेंका धीरे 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 कम हो रही है, यहां जाकर के जीरो हो गया, वो नीचे गिरना शुरू होने वाली है। क्यों जीरो हो गई? क्योंकि सब जगह पे इस पे जी नीचे की तरफ काम कर रहा था, उस जी ने धीरे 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 इसके वेलोसिटी में चेंज लाया और ला करके कहां रख दिया, जीरो। मतलब ये यू से अब बदल गई कहां तक, जीरो तक पहुंच गई, यू से जीरो तक पहुंच गई। कितनी देर में भाई, तो पहुंची है टी सेकंड में। खैर इसमें टाइम की जरूरत नहीं है, हम टाइम को भी यूज करके निकाल सकते हैं। देखिए अब इसको क्या काम करिएगा आप, आप सिंपली इसको जीरो कर दीजिए, तो मिल गया क्या आपको, zero is equals to V Y का स्क्वायर, सॉरी यू वाई का स्क्वायर। यू वाई का स्क्वायर की अगर हम बात करते हैं तो भाई यू वाई कभी नहीं बदला, ये अगर हम देखेंगे तो you sine theta ही रह गया का स्क्वायर, माइनस ये माइनस बाहर आ गया अब टू जी एच। अब अगर इसको इधर ला दो तो two G H is equals to क्या मिल गया, you sine theta का स्क्वायर, मतलब यहां से मुझे एच चाहिए, मतलब हो गया U square sine square theta upon में two G, U square sine square theta upon में टू जी। क्या क्या मिल गया, U square sine square theta upon में टू जी। तो मैं यहीं पर लिख देता हूं अधिकतम ऊंचाई क्या भाई, h इक्वल्स टू मिला U square sine square theta upon में टू जी। ये इक्वेशन नंबर जहां तक चल करके आ गई थी ये सिक्स हो चुकी थी, ये इक्वेशन नंबर बन गई मेरी सेवन, ये बन गई मेरी इक्वेशन नंबर एट। अब आप स्वयं से देखिए एक प्रोजेक्टाइल मोशन में कितने पार्ट कैलकुलेट करके ला चुका हूं मैं, आठ पार्ट कैलकुलेट करके ला चुका हूं, ठीक है। चलिए, लेकिन आपको ये बातें तो समझ में आई होंगी ना कि किस तरीके से निकाल रहे हो और क्यों निकाल रहे हैं। मतलब इतने पॉसिबल वेज हैं, इतनी पॉसिबल चीजें हैं, तभी तो निकाल रहे हैं। एक और मेथड है जिसके जरिए आप अधिकतम ऊंचाई को निकाल सकते हैं, वो क्या चीज है भाई, तो वर्टिकल वेलोसिटी में टाइम का मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो हमने टाइम निकाला था तब भी हमें निकल जाएगा। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं, परिणामी वेग अब निकालता, मतलब रिजल्टेंट जो वेग होगा, रिजल्टेंट जो वेलोसिटी होगी, अब हम उसकी बात करें तो रिजल्टेंट वेलोसिटी की अगर आप बात करते हैं तो एक सिंपल सी लाइन है, क्या भाई, कि हम इसको लिख लेते हैं इसके जो आयताकार जो हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसके अकॉर्डिंग। तो देखिए वेलोसिटी को रिप्रेजेंट किया है किससे भाई, V X I V Y J cap. क्या मिला था मेरे को, मेरे को यही तो मिला था ना, जो वेग की इक्वेशन लिखी थी वो क्या लिखी थी भाई, V X I cap plus V Y J cap. आपको सेम थिंग जितनी पॉसिबल कहानी है सब सिखा रहा हूं भाई, आपको ये सेम थिंग ऐसा भी मिल सकता है क्या, U X I cap plus U J, U X I cap plus U Y J cap, यहां पे you vector लिख सकते हैं, ऐसा भी चल सकता है। अब अगर आप इसके अकॉर्डिंगली देखें तो आप क्या लिख सकते हैं, तो आप ऐसा कह सकते हैं क्या, you x का मतलब क्या था, U cos theta I cap, U cos theta, U cos theta I cap plus Y axis में जो बात करी थी वो क्या था भाई, तो you sine theta, क्या था, U sine theta minus G T J cap. हमने ये दोनों मतलब ये फाइनल वेलोसिटीज हमने कैलकुलेट करी थी। अभी हटाता हूं, है ना, इसको हटाता हूं। ये हमने फाइनल वेलोसिटीज इसी के फॉर्म में कैलकुलेट करी थी भाई, we x और वी वाई, वाई कंपोनेंट और एक्स कंपोनेंट, ठीक। जब ये दोनों कैलकुलेट करी थी तो हमें पता मॉड्यूलस ऑफ वी वेक्टर क्या होगा। तो जब मुझे ये बात पता है कि अगर x vector R vector is equals to अगर X I cap plus Y J cap होता है, और कोई मेरे से पूछता है मॉड्यूलस ऑफ आर वेक्टर, मतलब इसका मैग्नीट्यूड सिर्फ और सिर्फ इसका परिमाण, सिर्फ संख्या, कैप हटा दीजिए तो ये X square plus Y square होता है। तो इसको अगर निकालेंगे तो ये क्या लिखेंगे, अंडर रूट ऑफ एक्स की जगह पे कौन है भाई, तो you cos theta का square plus U sine theta minus G T का स्क्वायर, ये हो जाएगा इसका परिणाम, ये इसका रिजल्टेंट, ये इसका परिणाम। और अगर यहां पे कोण निकालना है तो कोण मतलब क्या होता है भाई, tan theta. Tan theta का मतलब क्या हो जाएगा भाई, तो tan theta का मतलब हो जाएगा वी वाई अपॉन में we x. अब वी वाई कौन था भाई और we x कौन था, तो वी वाई था मेरा u sine theta minus of G T upon V X कौन है भाई, तो ये है मेरा you cos theta. ये एंगल हो गया। ये किसका एंगल है भाई, किसी भी क्षण, किसी भी क्षण जो ये प्रोजेक्टाइल ये चल रहा है, ये प्रोजेक्टाइल चल रहा है, इसका किसी भी क्षण पे आपको यहां मन के यहां पर इस वेग का क्या निकालना है भाई, इसका परिणाम निकालना है, तो इसका परिमाण इसके बराबर होगा। यहां पर इस किस एंगल पे ये प्रोजेक्टेड है तो ये tan theta होगा, ठीक है, किस एंगल पे प्रोजेक्टेड है ये आपको tan theta यहां पर मिल जाएगा। तो मतलब किसी भी क्षण पे आपको निकालना होगा इसका कोण, मतलब परिणाम, परिणामी सदिश का कोण निकालना होगा, तो ये V Y upon V X के जरिए देखने को मिल जाएगा। मतलब अब यहां तक आपको बात समझ में आ गई कि मैंने फाइनली उसके लिए रिजल्टेंट भी कैलकुलेट कर लिया। अच्छा, आगे बढ़ते हैं और जरा हम जो रिजल्टेंट जो मेरे को मिला था क्या भाई, मैक्सिमम जो दूरी रेंज जो है उसके लिए मुझे बात करनी है कि हॉरिजॉन्टल जो रेंज है, ठीक है ना, वो अधिकतम कब कब हो सकता है। जो मैंने यहां पर बनाया है ये ये हॉरिजॉन्टल जो range U square sine two theta upon में जी जो निकाला है, ये अधिकतम कब होगा, ये दूरी कब अधिकतम होगी? तो ये दूरी कब अधिकतम हो सकती है भाई? इस फॉर्म से अगर मैं यहां पे आपको सिखाने की कोशिश करता हूं तो मैं ऐसा कहता हूं, अगर मैंने एक गेंद को, इस गेंद को ऐसा फेंका तो ये अधिकतम दूरी चलेगी क्या? इसी गेंद को, इसी गेंद को मान लीजिए इस गेंद को मैंने ऐसा फेंका तो ये कुछ दूर और गई, क्योंकि मुझे एक बात पता है कि यहां सिमेट्रिकल काम हो रहा है, यानी फर्स्ट हाफ में, इसको हटाऊं, फर्स्ट हाफ में ये जितना हाइट तय किया है, जितनी दूरी तय किया है, यहां से यहां तक मान लीजिए कि ये आर था, तो यहां से यहां तक भी कितना होगा भाई, ये आर होगा, या यूं कह लो ये आर बाई टू था तो ये भी आर बाई टू होगा, यानी टोटल रेंज जो होगा वो कितना होगा, ये आर होगा। इसी प्रकार जरा मैं और बात करता हूं, एक और साइड में बनाते चलता हूं ताकि कंपैरिजन आपको आसान हो जाए। थोड़ा सा एंगल को क्या कर रहा हूं, ये एंगल अगर यहां पर u का कोण अगर आप देखते हैं, यहां पर u, यहां पर अगर आप u देखते हैं, u यहां पर, मतलब ये थीटा वन कह लेता हूं, थीटा टू मैं यहां पे बना रहा हूं, मतलब यहां पर जो थोड़ा सा थीटा को क्या किया है, ये कम कर लिया, ये ज्यादा था इसको क्या किया, कम किया, कम किया तो आप देखिए ना इसने क्या किया भाई, इसके केस में ये आर बाई टू, इसको भी आर बाई टू कहूं तो इसके केस में ये दूरी तो ज्यादा दिख रही है, are to कह लो, चलो ये आर वन है, R one by two, R one by two, या R two by two, R two by two, ठीक है, तो ये तो दूरी ज्यादा है। एक और केस, अगर मैंने इसको यहां किया तो मैंने थीटा को और कम कर दिया, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, तो मैं ऐसा पा रहा हूं कि ये थीटा थ्री है, है ना, यहां पे ये R three by R three by two और ये भी है आर थ्री बाई टू। अगर इन दोनों को कवर करें तो ये अल्टीमेटली कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है भाई, यहां से यहां तक में रेंज आर थ्री। लेकिन अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो कुछ बातें समझ में आई। क्या समझ में आई? जब कोण ज्यादा था तब भी ज्यादा दूरी तय नहीं हुई, कोण को जब मैंने कम कर दिया तब भी ज्यादा दूरी नहीं हुई, और एक ऐसी कंडीशन थी यहां पे मेरे को ज्यादा दूरी देखने को मिली। तो ये कौन सी कंडीशन है भाई कि कम कर रहे हैं तब भी कुछ सिमेट्रिकल फॉर्म नहीं हो रहा है, इधर भी, मतलब ऐसा कुछ है क्या कि मैं ऐसा कहता हूं कि कोण को बहुत ज्यादा कम कर देंगे तब भी अधिकतम परास नहीं मिलेगा, और कोण को बहुत ज्यादा कर देंगे तब भी अधिकतम परास नहीं मिलेगा। मतलब बीच में कहीं एक पॉइंट है जहां पर अधिकतम परास हमको देखने को मिलेगा। तो कितने पर मिलेगा भाई? तो मुझे मिलेगा, अगर अधिकतम परास आपको चाहिए तो थीटा रख दीजिए 45 डिग्री। कितना रख दीजिए थीटा? 45 डिग्री। क्यों रख दीजिए थीटा को 45 डिग्री? चलिए इसकी हम बात करते हैं। मैं अगर यहां पे रेंज क्यों लिखूं तो रेंज इक्वल्स टू अभी हमको क्या देखने को मिला भाई, u square sine two theta upon में जी। क्या मिला? U square sine two theta upon में जी। अब देखो भाई, जी तो है कांस्टेंट, you जिस वेग से आपने फेंक दिया फेंक दिया वो भी खत्म, बचा कौन इसमें डिसाइडिंग पोर्शन, वो है साइन थीटा। अब मैं ये कहता हूं कि आर मैक्स तभी होगा जब साइन टू थीटा का मान कितना आ जाए वन। अब ये हटा देता हूं, कब आएगा भाई? जब साइन टू थीटा का मान कितना हो जाए वन। तो sine two theta is equal to क्या लिख सकता हूं मैं? वन कब होता है भाई? 90 डिग्री पे, साइन 90 डिग्री, अर्थात two theta is equal to 90 degree, अर्थात theta equals to 90 degree upon में टू, that is 45 degree. मतलब एक बात समझ में आ रही है कि अगर आपने 45 डिग्री पर, अगर मान लीजिए इसकी वैल्यू कितनी होगी 45 डिग्री, तो ये जो निकलेगा ना, ये कितना निकलेगा, ये मैक्सिमम दूरी तय करेगा। मतलब अब कुछ बात समझ में आई क्या? जो क्रिकेट देखते हैं ना, कोई बैट्समैन ने भैया हिट किया तो कई बार को ऐसा बोलते हैं ना कमेंटेटर, भैया उन्हें ना क्या कहते हैं एलिवेशन नहीं मिला इसलिए वो बाउंड्री पर जाके कैच हो गए। तो भाई सीधी बात, उसने बैट से यहां से बॉल को हिट किया था, ये रही बाउंड्री, जिस तरीके से गई वैसी तरीके से आके गिर जाएगी। अब उसको क्या करना भाई, अगर सिक्स रन चाहिए तो उसको करना पड़ेगा ना, कोशिश क्या करना पड़ेगा कि वो 45 डिग्री पे, 45 डिग्री पर कोशिश करे क्या हिट करने की। 45 डिग्री पर हिट करेगा तो बहुत ज्यादा दूरी, मतलब दूरी भी मिलेगी और हाइट भी मिलेगा, ठीक है ना, दोनों चीजें मिल जाएगी। कब? जब वो 45 डिग्री पर क्या करे, बैट्समैन हिट करता है तब। अदरवाइज अगर वो ऐसा काम करता है 45 डिग्री से अगर बड़े एंगल पे लगा तो क्या होता है, समटाइम्स बैट्समैन के एज पे लगता है। अब एज पे लग गया तो बॉल ऊपर ही उठती है ना, स्पिन के केस में यही तो होता है, एज लगता है, बॉल टंग गई वहीं के वहीं, बॉल वहीं के वहीं टंग गई तो भैया कैच। मतलब क्या समझ में आया कि अगर जो थीटा है ये अगर 45 डिग्री से बड़ा है तब भी आपको क्या होगा भाई, तो आपको मैक्सिमम रेंज नहीं मिलेगा, हाइट ज्यादा मिलेगी। इस केस में क्या हो रहा है, हाइट ज्यादा देखने को मिल रही है और रेंज कम देखने को मिल रही है। ये एक ऐसी आइडियल कंडीशन है 45 जहां पे हाइट और रेंज एक सफिशिएंट मिल जाता है मेरे को देखने के लिए। इसके बाद अगली केस भी है, अगर थीटा को आपने लेस देन 45 डिग्री किया तब भी यही काम होगा, हाइट भी कम मिलेगी आपको और रेंज भी कम मिलेगा।
यहां पे आपको हाइट ज्यादा मिल रही है, रेंज कम मिल रहा है, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के समझ में आया कि बैट्समैन को कैसा हिट करना चाहिए भाई। तो बैट्समैन को ऐसा हिट करना चाहिए कि भाई 45 डिग्री का एंगल बनाए, या फुटबॉलर है वो जब किक करता है बॉल को तो कितने डिग्री के एंगल पे भेजे कि भैया सामने दूर तक बॉल जाए उसकी, तो उसको भेजना पड़ेगा 45 डिग्री। कैसे निकालते हैं ये अभी आपको समझ में आ चुकी, चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। एंड हम बढ़ते हैं एक अगले पॉइंट पे कि भाई जब ये 45 डिग्री पर है तब क्या मिलेगा मुझे, तब मुझे मिलेगा एच मैक्स मिलेगा वो आर मैक्स अपॉन में 2। मतलब यहां पे मैक्सिमम हाइट की अगर मैं बात करता हूं इस कंडीशन में तो मैक्सिमम हाइट कितना था भाई, u square sine square theta upon two g, u square sine square theta upon two g, u square sine square theta upon में टू जी। ये किसकी वैल्यू थी भाई, ये थी हाइट की, अधिकतम ऊंचाई कितना जाएगा इसकी वैल्यू थी। तो जब ये 45 डिग्री मुझे मिल गया कि भैया थीटा इक्वल्स टू कहां रखना है 45 डिग्री, थीटा 45 रखिए तो h इक्वल्स टू क्या मिल गया, ये इसी समय पे h मैक्स भी मिलना चाहिए भाई, जब r मैक्स मिल रहा है तो h मैक्स भी। तो 45 डिग्री की अगर हम बात करते हैं तो कितना मिल जाएगा भाई, तो ये मिल गया मेरे को u स्क्वायर, यू स्क्वायर का मतलब तो सिंपली छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। Sine square theta, sine square theta का मतलब क्या भाई, तो साइन स्क्वायर 45 डिग्री अपॉन में टू जी, अपॉन में क्या मिल गया मेरे को टू जी। तो अगर मैं इसकी बात करना चाहूं तो देखिए साइन 45 डिग्री की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू, तो u square one upon root two का स्क्वायर अपॉन में टू जी। फाइनली क्या मिला यू स्क्वायर, ये one upon root two into one upon root two मतलब क्या हो गया भाई one upon two upon two g, अर्थात मुझे देखने को मिल गया यू स्क्वायर अपॉन में फोर जी। ये किसकी वैल्यू मिल गई, एच मैक्स की, ये एच मैक्स की मेरे को मिल गई वैल्यू, ठीक है ना, ये एच मैक्स की वैल्यू आ गई। एंड आर मैक्स की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है भाई, यू स्क्वायर अपॉन में जी, अभी हमने निकाला था है ना, आर मैक्स की जो हमने वैल्यू अभी निकाली थी ये क्या निकाली थी, आर मैक्स कब मिलेगा भाई, तो 45 डिग्री पे, तो आर मैक्स इक्वल्स टू मेरे को पता है वैल्यू क्या होती है, u square sine square theta upon में जी। ये देखिए u square sine sorry sine two theta upon में जी, है ना, ये क्या है साइन टू थीटा अपॉन में जी। तो क्या कर दो भाई, u square sine two theta, मतलब साइन टू थीटा यानी कितना हो गया भाई, थीटा यहां पर कितना है 45 डिग्री, तो साइन 90 डिग्री अपॉन में जी, मतलब आर मैक्स की जो वैल्यू मिली है मुझे वो मिली है यू स्क्वायर अपॉन में जी, क्योंकि क्योंकि जो ये 90 डिग्री था ये कितना हो गया था 1, तो यू स्क्वायर अपॉन जी। मतलब अब इसको कैसे लिख सकता हूं, ये देखिए H max equals to, मैं ऐसा लिख दूं अगर u square upon two times of two g, तो ये जो वैल्यू है u square upon u square upon में जी, ये वैल्यू मुझे क्या देखने को मिल जाएगी, टू टाइम्स ऑफ, ठीक है ना। तो फाइनली इसको मैं इसको लिख सकता हूं क्या, H max is equals to R max upon में टू। भाई वो कितना था नॉर्मली you square upon में जी, ये कितना आ गया फोर, तो मतलब हो गया आर मैक्स अपॉन में टू। चलेगी क्या इतनी सी बात? तो चलिए आगे बढ़ते हैं एंड हम डिस्कस करते हैं कि ये जो आर मैक्स और एच मैक्स के बीच में और क्या क्या रिलेशंस हो सकते हैं। तो इनके बीच में एक रिलेशन ऐसा एस्टैब्लिश करते हैं। देखिए हम ऐसा कहना चाह रहे हैं कि भाई अगर मानता हूं मैं कि अल्फा एवं 90 माइनस अल्फा प्रक्षेपियों पर समान परास प्राप्त करते हैं, परंतु दोनों स्थितियों पर अधिकतम ऊंचाई के मान अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। मतलब अगर मैं ऐसा कहता हूं सिंपली कि भाई अगर एक प्रोजेक्टाइल है, ये कितने डिग्री पर, तो ये मैं कह देता हूं, ये इसको हटाता हूं मैं, इसको मैं कहता हूं कि ये 30 डिग्री पर है और एक प्रोजेक्टाइल है जो कि 60 डिग्री पर है, ये 30 था और ये कितने पर हो गई 60 डिग्री। इन दोनों के केस में जो रेंज है वो मान लेता हूं कि भैया इन दोनों का जो रेंज है ये दोनों का रेंज सेम आ रहा है, लेकिन जो हाइट है ये कैसी आ रही है भाई, तो दोनों के केस में जो हाइट है, अधिकतम ऊंचाई है, वो अलग अलग आ रही है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन भी हम लेंगे इसका, एक उदाहरण के तौर पे एक क्वेश्चन भी लेंगे जहां पर हम इसको सॉल्व करेंगे, तो मैं आपको वहां पर न्यूमेरिक वैल्यू के साथ में आपको सिखा दूंगा कि भाई ये किस तरीके से बिल्कुल समान होंगी या अलग अलग होंगी, ठीक है ना। बस इतनी सी बात कहना चाह रहे कि अलग अलग कोण पर भेजेंगे तो अधिकतम ऊंचाई अलग अलग हो जाएगी। किंतु मैं ऐसा कहना चाहता हूं कि अगर मैं ऐसा कहूं कि आर बराबर हो एच, मतलब क्या, जो हॉरिजॉन्टल रेंज है वो किसके बराबर हो जाए भाई, हमारी हाइट के, तो ये कब की कंडीशन में हो सकती है? तो इसकी कंडीशन देखिए बहुत ही आसान है। क्या है भाई इसकी कंडीशन, अगर u square sine two theta upon g is equal to u square sine square theta upon two g, इसके बराबर होना है, ठीक है ना, इसके बराबर अगर होना है तो यहां पर जो मान आता है इन दोनों को सॉल्व करने के बाद वो कोण का मान आता है tan theta बराबर फोर, मतलब चार कब होगा tan theta का मान, तो tan 76 degree का मान होता है चार, मतलब tan 76 degree का मान कितना होता है भाई चार। तो इस कंडीशन में हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ही समान हो जाएंगे, जितनी क्षैतिज दूरी होगी उतनी ही ऊंचाई तय करेगा, ठीक है ना। कब तय करेगा भाई, छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स डिग्री पर, ऐसा याद रख सकते हैं। 76 डिग्री पर जितनी हाइट अटेंड करेगा उतनी ही, 76 डिग्री पर कुछ ऐसा कह लूं, जितनी ये हाइट अटेंड हुई है उतनी ही दूरी, मतलब ये h और ये जो r है ये दोनों कैसे दिख रहे हैं यहां पर, बराबर दिख रहे हैं। आपको कितने पे भेजना होगा इसको, इसको भेजना होगा 76 डिग्री पर।
76 डिग्री पर अगर प्रोजेक्टाइल लॉन्च होता है तो ये बिल्कुल सेम टू सेम दिख गए मुझे। आगे बढ़ता हूं मैं और भी कुछ कुछ बातें कर लेता हूं। किसके संबंध में भाई, तो इसी के संबंध में जहां पर हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये जो कंडीशंस, जैसे हमने दो कंडीशंस बनाई इस तरीके से, और क्या क्या कंडीशंस बन सकती है। तो देखिए परास को निम्नलिखित रूप में व्यक्त कर सकते हैं। जो रेंज हमने लिखा है था, रेंज हमने क्या लिखा था भाई, you are equals to क्या लिखा था, u square sine two theta upon में जी। अब साइन टू थीटा को तोड़ दीजिए दो टुकड़ों में, तो ये you square, इसको भी दो टुकड़ों में, u into u sine two theta मतलब two sine theta cos theta upon में जी जो चल रहा है चलने दीजिए। एक को इसके साथ u भेज दीजिए और एक उसके साथ, तो मैं क्या लिख सकता हूं, two times of two times of u sine theta और टू टाइम्स अभी ये क्या हो गया, u cos theta upon में जी। अर्थात मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, two times of u sine theta मतलब यू आई और you cos theta मतलब क्या, you x upon में जी। मतलब क्या हो गया भाई फाइनली, मतलब two u x u y upon में जी। अपन चाहे तो इसको हम इस तरीके से भी कह सकते हैं भाई, ये जो रेंज जो लिखा है है ना, उसको ऐसा भी कह सकते हैं two x two u x u y upon में जी। ठीक, चलिए अल्टीमेटली वो यू स्क्वायर लिखा था, उन दोनों को हमने स्प्लिट अप किया हुआ है। अब थोड़ी सी बात करते हैं हम यहां पर संवेग में परिवर्तन की। संवेग में परिवर्तन क्या होगा, अगर मान लीजिए ये चल रहा है तो संवेग में परिवर्तन क्या होगा भाई, तो संवेग में परिवर्तन को आप इस नाम से जान सकते हैं भाई कि संवेग क्या होता है। तो संवेग होता है द्रव्यमान इंटू वेग। संवेग क्या होता है भाई, द्रव्यमान इंटू वेग। तो पहले वेग में परिवर्तन देखते हैं, फिर द्रव्यमान का गुणा कर देंगे, संवेग आ जाएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं जरा वेग में परिवर्तन। इनिशियल वेलोसिटी you आई कितना था भाई, तो u cos theta i cap, u sine theta j cap. लेकिन जो फाइनल वेलोसिटी था वो u cos theta i cap minus u sine theta upon j cap हो गया था। ठीक है, अब अगर मुझे निकालना है क्या इसमें परिवर्तन, तो भाई वेग में परिवर्तन, वेग में क्या निकालना है, वेग में परिवर्तन। तो वेग में परिवर्तन डेल you से डिनोट करते हैं। कैसा होता है भाई, तो अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। अब अगर अंतिम वेग की मैं बात करता हूं, अंतिम वेग, तो फाइनल वेलोसिटी क्या दिख रही है भाई, u cos theta i cap minus u sine theta j cap.
माइनस प्रारंभिक वेग कितना है भाई, तो u cos theta i cap plus u sine theta j cap. अब क्या करना है भाई, तो अब सिंपल सी बात है, इन दोनों को इसमें से माइनस, मतलब u cos theta, एक लाइन लिख लेता हूं, u cos theta i cap minus u sine theta j cap minus of u cos theta i cap minus of u sine theta j cap. अब यहां से u cos theta positive का, u cos theta negative का कैंसिल, ये माइनस ऑफ माइनस कैसा हो जाएगा भाई, minus u sine theta j cap. ये मिल गया मेरे को डेल u, ये है डेल u। क्या है भाई, u sine theta, ठीक है ना, माइनस ऑफ टू यू, एक u sine theta और एक u sine theta, minus of two u sine theta j cap, minus of two u sine theta j cap. कैसे निकालते हैं समझ में आ गया ना भाई, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे निकाला मोमेंटम, ठीक है, मुझे क्या निकाला, संवेग। तो संवेग में क्या करना है, संवेग देखिए, संपूर्ण गति के लिए संवेग में अगर परिवर्तन निकालता हूं तो मैं यही लिखा है यहां पर क्या, संवेग में परिवर्तन, संवेग में परिवर्तन इज इक्वल्स टू, मैं कह सकता हूं फाइनल मोमेंटम मतलब अंतिम संवेग माइनस प्रारंभिक संवेग। तो भाई संवेग बराबर होता क्या है, तो संवेग बराबर मुझे अलग से क्लियर है कि यह होता है द्रव्यमान इनटू वेग। क्या होता है, द्रव्यमान इनटू वेग, मास इनटू वेलोसिटी। तो मतलब यहां पे संवेग में परिवर्तन को डेल पी से डिनोट अगर कर लेता हूं, क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है तो डेल पी वेक्टर, तो क्या लिख सकता हूं मैं, P final vector minus P initial vector. P final का मतलब क्या हो गया भाई, तो जो मुझे मिला था यहां पे अगर मैं लिखता हूं तो mass into final velocity minus mass into initial velocity, V final minus V final क्या, u u u u u लिख लेता हूं जो लिखा था, u final minus m u initial, u के टर्म में लिखा था तो u लिख लेता हूं, चलेगा। चलिए तो m को कॉमन कर लीजिए, क्या मिलेगा, u final minus u initial. अब करूं बात तो मैं इसको लिख सकता हूं ना, m times of del u, del p vector is equals to how much, m times of del u vector, और del p vector equals to अब क्या मिल जाएगा भाई, m times of del u vector अभी हमने निकाला था minus two U sine theta j cap, minus two u sine theta j cap, इसके साथ में मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब क्या बन गया minus two m u sine theta j cap. यानी जब हम समतल में गति की बात कर रहे होते हैं ना, तो समतल में गति की बात करते समय आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जो नॉर्मली हमने सरल रेखा में गति की जब बात करी थी और जितने फॉर्मूले पढ़े थे वो फॉर्मूला चेंज नहीं होगा, जब टर्मिनोलॉजी चेंज हो जाएगी। जैसे संवेग द्रव्यमान इंटू वेग ही होगा ना, ये संवेग जो है द्रव्यमान इंटू वेग ही है ना, लेकिन ये वेक्टर में है तो ये जे कैप लेकर के आ रहा है, मतलब ये समतल में है तो समतल जैसी इक्वेशन आपको देखने को मिल रही है। यहां पे सरल रेखा में था तो नॉर्मली आपको ये देखने को मिला था P equals to M V, और I can written as P vector is equals to M V vector, same तो लिख रहा हूं बस। अब ये समतल में है तो भैया आप कंपोनेंट्स वंपोनेंट्स यहां पर देखने शुरू हो जाएंगे। चलिए ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी कि भाई संपूर्ण गति के लिए जो संवेग में परिवर्तन होगा उसका मान कैसे निकालेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। आगे की तरफ बढ़ते हुए हम जरा देखते हैं कि उच्चतम बिंदु पर जब मैक्सिमम हाइट पे था प्रोजेक्टाइल, कहां था, जब मैक्सिमम हाइट पर था तब संवेग में परिवर्तन कितना होगा। तो मैक्सिमम हाइट पर संवेग में परिवर्तन की अगर हम बात करते हैं तो देखिए संवेग में परिवर्तन मैक्सिमम हाइट पर यानी डेल पी निकालने की मैं अगर बात करता हूं तो मैं ऐसा लिखना चाहूंगा कि m, ठीक है, क्या होगा, m v final minus m v initial, मतलब फाइनल माइनस इनिशियल। तो हमने अभी देखा m u cos theta i cap और इनिशियल कितना होगा, तो इनिशियल जो होता है भैया वो u cos theta plus u sine theta दोनों का समीशन था। जब हमने फाइनल वेलोसिटी की बात की तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ क्या मिला था, u cos theta, और इनिशियल की बात करते हैं तो u cos theta plus u sine theta दोनों का समीशन। कैसे भाई, ये देखिए हम जरा बात करें, यहां पर देखिए ये रखा, जब हमने फाइनल की बात करी, एक और आगे बढ़ता हूं, यहां पे देखिए जब हमने फाइनल की बात करी तो यहां पर क्या दिख रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपको दिख रहा है ना u cos theta. और जब हम इनिशियल की बात करते हैं यहां पर देखिए तो u cos theta और u sin theta इन दोनों का समीशन होगा ना, u u से ही कट करके u cos theta और u sin theta बने ना। अगर यहां पे ये दिख रहा है तो इसी का है ना u cos theta और u sin theta, तो मतलब क्या समझ में आता है भाई कि मैं यहां पर अब क्या लिख सकता हूं, v final, तो m v final, final का मतलब क्या, अधिकतम ऊंचाई पे कह रहे हैं, अधिकतम ऊंचाई पे v final कौन था, u cos theta, तो ये आ गया कौन, U cos theta, M U cos theta minus M V initial. Initial मतलब क्या, प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग। अच्छा you we से कंफ्यूज मत हो, ये यू और वी सिर्फ और सिर्फ क्या वेलोसिटी के लिए यूज करे भाई, उससे कंफ्यूजन नहीं है। इनिशियल मतलब क्या है, प्रारंभिक, और फाइनल लिख रहे हैं मतलब वो अंतिम। यहां पे करेंगे तो u cos theta है और u sin theta, मतलब u cos theta minus m of U cos theta i cap, अच्छा इसमें भी आई कैप लगा दूं, है ना, u cos theta i cap plus u sine theta j cap. इससे ये क्लियर होगा ना कि एक वाई एक्सिस का था और एक एक्सिस एक्स एक्सिस का था। अब क्या करें, तो भैया देखिए दोनों में जो है m कॉमन है, m को उठा लीजिए बाहर, अंदर क्या बचा, u cos theta i cap, ठीक है, यहां पे क्या बचा, माइनस ऑफ, यहां पे minus of u cos theta i cap minus of u sine theta j cap. अब ये दोनों तो खत्म हो गए, मतलब क्या बचा, minus of m u sine theta j cap. क्या बचा, minus of m u sine theta j cap. ये किसका मान है भाई, ये है डेल पी वेक्टर। क्या है ये, डेल पी वेक्टर। मतलब जब अधिकतम ऊंचाई पर था, जब मोमेंटम कहां के लिए कैलकुलेट किया, जब ये प्रोजेक्टाइल कहां था, यहां अधिकतम ऊंचाई पर था, एच मैक्स पे जब था, तब इसका जो मोमेंटम होगा वो मोमेंटम कितना होगा, m u sine theta j cap, ठीक, इसका momentum m u sine theta j cap minus of. अब हम बात करते हैं उसी अधिकतम ऊर्जा, उसी अधिकतम बिंदु पर गतिज ऊर्जा की बात करते हैं, तो ये होता है E naught cos square theta. E naught का मतलब है उसका प्रारंभिक गतिज ऊर्जा। अगर प्रारंभ में उसकी गतिज ऊर्जा ई नॉट है तो अंतिम गतिज ऊर्जा, मतलब इस बिंदु पर जो गतिज ऊर्जा होगी वो क्या हो जाएगी भाई, cos square theta times of जो भी इसकी प्रारंभिक गति ऊर्जा थी। गतिज ऊर्जा मतलब इसकी गति के कारण जो इसके पास ऊर्जा उसको कहते हैं गतिज ऊर्जा, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। इसी उसी काइनेटिक एनर्जी को हम शो करते हैं भाई कैसे, ई के, ई के। अब ई के का मतलब क्या है भाई, तो इसका मतलब है काइनेटिक एनर्जी, और ई जीरो लगा दिया, इसका मतलब क्या है भाई, तो ये है इनिशियल काइनेटिक एनर्जी। कौन है, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, क्या कहते हैं इसको, प्रारंभिक गतिज ऊर्जा। ये कौन है, ये है प्रारंभिक गतिज ऊर्जा। तो प्रारंभिक गतिज ऊर्जा जितना होगा उसका कॉस स्क्वायर थीटा टाइम्स होती है इस बिंदु पर, अधिकतम ऊंचाई पर। ये जितने भी रिजल्ट्स मैं आपको दे रहा हूं ये सभी रिजल्ट्स काम के भाई, आपके जो एमसीक्यूज सीधे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आते हैं वो सीधे सीधे आ सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये रिजल्ट्स को अलग से बॉक्स बना बना करके रखते चले जाइएगा, जो भी आप नोट्स बना रहे हो उसमें इन सभी को रखते चले जाएंगे। एंड जितनी भी स्लाइड्स हमने अभी सभी डेरिवेशंस के लिए प्रिपेयर की थी उनके भी स्क्रीनशॉट रखेंगे, ठीक है ना। मैं अभी एक चांस और दूंगा, अभी लास्ट में जैसे ये खत्म करूंगा मैं एक चांस और दूंगा अभी आपको स्क्रीनशॉट रखने की, क्योंकि मैं सभी को रिलेट कराने वाला हूं, ठीक है। क्योंकि इस सेशन को खत्म होने के बाद कुछ भी ऐसा नहीं बचना चाहिए कि जो मुझे लगे कि मुझे अलग से याद करना है, यानी सब कुछ एक टॉपिक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा शुरू हो जाना चाहिए। क्योंकि हमने क्या किया था, एक यू लिया था, थीटा पे भेजा था और उसी को ओपन करते करते यहां तक की बात पहुंचाई है। तो आपके भी पास उसी तरीके से पहुंचनी चाहिए कि भाई सब कुछ सिंक्रोनाइज लगे। आइए अगला अगर बात करते हैं तो इसी जगह पे, मतलब एच ऊंचाई पर वेग का जो परिमाण है, ठीक है ना, वो कितना होगा? तो भैया ये कह सकते हैं ऊर्जा संरक्षण के नियम से कितना होना चाहिए भाई, तो half M U square plus zero, ये हो गया क्या, एच डैश पे अधिकतम ऊंचाई, और यहां पर ये जो होगा ये बराबर क्या हो जाएगा, ऊर्जा संरक्षण के नियम के बराबर। तो half M V square plus M G H, ये क्या है भाई, तो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कहता है कि जो गतिज ऊर्जा होगी और जो स्थितिज ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के बराबर ही होना चाहिए ना, यहां पर जो वेग है इसके पास में हाफ एम यू स्क्वायर। तो मतलब फाइनली मुझे मिल जाएगा क्या कि भाई v इस पूरे फॉर्म से अगर आप निकालेंगे तो v इक्वल्स टू मिल जाएगा u square minus two G H, u square minus two G H, ठीक है। ये एक रिलेशन और रखिए अपने पास। इसके बाद अब हम आ जाते हैं क्वेश्चंस पे, ठीक है। कहां जाएं भाई, क्वेश्चंस पे, एंड क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं हम जल्दी से। क्या कह रहा है यहां पे क्वेश्चन में, तो यहां पे कह रहे हैं एक वस्तु जो है उधर से कहीं से 30 डिग्री के कोण पर, आधार से बेसिकली 30 मीटर पर सेकेंड के वेग से, ठीक है ना, प्रक्षेपित की जाती है, ठीक। तो परास ज्ञात कीजिए, ये मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। आइए चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया। एक वस्तु है जो 30 डिग्री के कोण पे, ये जो फेंका गया है ये कितने डिग्री का कोण है भाई, थोड़ा सा और फ्लैटर्ड बनाते हैं, चलिए अब तो ठीक है। ये कितने डिग्री का कोण है, तो ये मुझे दिया गया है कि भैया ये है मेरा 30 डिग्री का कोण, और जो वस्तु को फेंका गया है उसकी प्रारंभिक वेग u की वैल्यू दे दी गई 30 मीटर पर सेकेंड, और थीटा कितना दिया गया 30 डिग्री। अब सवाल पढ़ते क्या कह रहे हैं, तो क्षैतिज परास ज्ञात कीजिए, मतलब मेरे से पूछा जा रहा है सिर्फ क्षैतिज परास, क्षैतिज परास हॉरिजॉन्टल रेंज मुझे ज्ञात करने को कहा जा रहा है। तो हॉरिजॉन्टल रेंज जो होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है भाई, तो ये हमने देखा था u square sine two theta upon g. देखिए क्या हमने देखा था भाई, हॉरिजॉन्टल रेंज की अगर मैं बात करता हूं तो हॉरिजॉन्टल रेंज, ठीक है, हॉरिजॉन्टल रेंज हमने यहां पर निकाल के रखा हुआ है, आइए देखते हैं। Horizontal range u square sine two theta upon में जी, ये निकालना horizontal range u square sine two theta upon में जी। तो यहां पर हम यूज कर लेते हैं u square sine two theta upon में जी। अब रखिए जरा u की वैल्यू आपके पास में क्या गिवन है भाई, तो u की वैल्यू है 30 मीटर पर सेकंड, तो u की वैल्यू आपको रख देनी है क्या, 30 मीटर पर सेकंड, यानी 30 का स्क्वायर। इसके बाद आपके सामने क्या है भाई, साइन टू थीटा, तो मतलब साइन Two times of thirty degree upon में जी। जी की वैल्यू होती है भैया 9.8, जी की वैल्यू यहां पर गिवन नहीं है तो ये हमें घर से याद रख करके जानी है कितनी, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। चाहे तो 10 भी ले सकते हैं, यहां पे बड़े जीरो जीरो वाले नंबर्स आएंगे, ठीक है ना। खैर चलिए मैं लिख देता हूं, ये कितना हो गया भाई 30 क्रॉस 30 साइन 60, ये क्या हो गया साइन, यहां पे देखिए साइन टू इंटू थर्टी का अल्टीमेट मतलब क्या हो गया भाई, तो ये हो गया साइन 60, और साइन 60 का मान क्या होता है रूट थ्री बाई टू, क्या होता है रूट थ्री बाई टू, ठीक है ना। तो into root three by two upon में नाइन पॉइंट एट। अल्टीमेटली आपको देखने को क्या मिल गया, ये मिल गया thirty cross thirty into root three upon में टू टाइम्स ऑफ नाइन पॉइंट एट, ठीक है ना। ये हमें फाइनल रिजल्ट देखने को मिल गया, ये हमें इतना मीटर फाइनल मुझे आंसर मिल गया, ठीक है। ये क्या है, इतना मीटर हमारा फाइनल आंसर है, ठीक है। कैलकुलेट कर सकते हैं आप, है ना, डिवाइड करके, कोई बड़ी दिक्कत परेशानी नहीं है। मतलब आपको कैसे अप्लाई करना है ये बात तो समझ में आ गई। आगे बढ़ता हूं मैं जरा सेकेंड एग्जांपल की तरफ, एंड यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको कमिटमेंट किया था कि मैं एक न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ में आपको इस बात को सिखाने वाला हूं कि सिद्ध करो कि प्रक्षेपण को 30 डिग्री के स्थान पर 60 डिग्री होने पर बंदूक की गोली द्वारा तय की गई ऊंचाई तीन गुनी हो जाती है, जबकि वह क्षैतिज समतल में समान दूरी तय करता है। अर्थात ऐसा कहना चाह रहे हैं, अगर मैंने बंदूक को 30 डिग्री पर रखा है तो यह रहा, और अगर यही बंदूक 60 डिग्री पर आ गया तो ये रहा। अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि भैया ये जो हाइट है और यहां से जो हाइट बनेगी, इन दोनों हाइट में एक डिफरेंस देखने को मिला कि ये कंप्लीट हाइट जो भी मिलेगा वो थ्री टाइम्स होगा एच के। मैं इसको एच कह लेता हूं, ये यहां से यहां तक की जो हाइट थी ये इसको मैं कह लेता हूं भैया क्या है, ये एच है, थर्टी डिग्री वाला, तो ये थ्राइस ऑफ एच हो जाएगा, बस इतनी सी बात। लेकिन दोनों ही कंडीशन में ये जो रेंज होगी ना, ये रेंज कैसी होनी चाहिए, सेम। रेंज कैसी होनी चाहिए, सेम। हाइट कैसी होगी, तीन गुनी। सिंपल सी बात है भाई, हमने हाइट और रेंज दोनों के लिए फॉर्मुलेट किया हुआ है। क्या होता है भाई फॉर्मूला, तो सबसे पहले रेंज निकालते हैं, U square sine two theta upon G. Range क्या होता है, U square sine two theta upon में जी। अब आप एक काम कीजिए, मुझे दोनों के लिए निकालना है रेंज, है ना, थर्टी के लिए भी और सिक्सटी के लिए भी, और ये दोनों बराबर होने चाहिए ऐसा कह रहे हैं, तो मैं क्यों ना इसको कह देता हूं 30 डिग्री के कारण, 30 डिग्री के कारण क्षैतिज परास बराबर 60 डिग्री के कारण क्षैतिज परास। ये दोनों परास कैसे होनी चाहिए? सेम। अगर ये दोनों सेम है इसका मतलब मैं ऐसा लिखना चाहता हूं कि भाई ये R thirty is equals to R sixty, ऐसा लिख लेता हूं। चलो अब वैल्यूज रखते हैं। आर थर्टी में अगर वैल्यू रखूंगा तो ये कितना है भाई? You square, कोई मान तो दिया नहीं है भाई you we के लिए, तो you square को as it is U square sine two times of thirty upon g as it is छोड़ दीजिए। अच्छा अगर मैं एस इसको निकालूं तो ये आर सिक्सटी के बराबर आने चाहिए, तो मैं एक काम करता हूं is equals to मैं लिख देता हूं आर थर्टी, दोनों का अलग अलग निकाल लेता हूं। मुझे यहां पर क्या मिल गया भाई, तो U square sine sixty upon में जी, क्या मिला? साइन सिक्सटी अपॉन में जी। ये किसकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, आर थर्टी। आर थर्टी मतलब क्या भाई, जो तीस डिग्री पर फेंका है तब, तो R thirty is equals to ultimately क्या मिला, U square root three upon में two upon g. Sine sixty मतलब cos thirty, root three upon two. R thirty का मान आ गया भाई, और root three upon two U square upon में जी। अब चलिए मुझे कैलकुलेट कर लेते हैं किसको भाई, आर सिक्सटी की। तो मुझे बताएंगे आर सिक्सटी क्या करेंगे भाई, तो आर सिक्सटी अब सिंपली लिख लेता हूं मैं, क्या हो गया भाई, तो U square sine, U square sine two into sixty upon g, मतलब U square sine one twenty degree upon में जी। सी कॉस 120 कॉस 60 डिग्री के बराबर होता है, लेकिन एक नेगेटिव साइन के साथ, लेकिन साइन 120 साइन 60 के बराबर होता है, साइन बदलता नहीं है, चिन्ह नहीं बदलता। साइन 60 एग्जैक्टली बराबर होता है किसके, साइन 120 डिग्री के। तो ये देखिए R sixty is equal to how much, R sixty is equal to U square, ये हो गया root three upon two upon में जी, अर्थात R sixty is equal to how much, root three upon two times of U square upon g. समझ गए क्या, क्या बोले गए थे कि क्षैतिज समतल में समान दूरी तय करती है। ये समान दूरी नहीं तय कर रही है क्या? रेंज जब 30 डिग्री पे भेजा गया था तब भी root three by two U square upon g था, रेंज जब 60 डिग्री पर भेजा गया था तब भी root three upon two U square upon g है, बराबर ही तो है। प्रूव हो गया, पहला काम हमारा हो गया, पहला काम प्रूव हो गया। अब हमसे मांगा जा रहा है 30 डिग्री के स्थान पर 60 डिग्री भेजने पर जो इसकी हाइट है वो थ्री टाइम्स बढ़ गई है, तो हाइट की बात करते हैं। ये क्लियर है क्या? चाहे तो स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, मैं इसको हटाऊंगा भाई, चलो हटाता हूं मैं। अब क्या करना है भाई, तो अब मुझे डिस्कस करनी है अगला पॉइंट हाइट के लिए, तो हाइट के लिए अभी हमने क्या फॉर्मूला देखा, हाइट के लिए भी हमने यहां पे फॉर्मूला निकाल के रखा क्या भाई, U square sine square theta upon two g, U square sine square theta upon two g, मतलब U square sine square theta upon two g. चलिए ठीक है, अब करते हैं बात एक एक करके। अब सीधे सीधे लिखूं क्या, एच थर्टी, एच थर्टी मतलब क्या, हाइट थर्टी डिग्री वाले के लिए, थर्टी डिग्री पर प्रक्षेपित करने पर अधिकतम ऊंचाई एच थर्टी। अब ठीक, एच थर्टी का मान बताइए भाई, तो एच थर्टी का मान यहां से दिख रहा है क्या है, U square sine square theta upon two g. क्या गिवन है भाई, थर्टी डिग्री, तो चलिए रखिए U square sine thirty degree का स्क्वायर अपॉन में टू जी। अगर मैं इसको ऐसे ही सॉल्व करते आया तो एच थर्टी इक्वल्स टू मैं क्या लिखूंगा, साइन थर्टी, साइन थर्टी का मान कितना होता है भाई, तो वन अपॉन टू, तो U square one upon two का स्क्वायर अपॉन में टू जी, अर्थात sine thirty is equals to how much, तो ये हो गया U square upon one upon two, मतलब वन अपॉन टू का स्क्वायर यानी वन अपॉन फोर, मतलब ये क्या लिख सकता हूं, फोर टाइम्स ऑफ टू जी, अर्थात एच थर्टी जो मिल गया, मिल गया U square upon eight g. क्या मिल गया, U square upon eight g. अब इसी तरीके से अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट की, किसकी, एच सिक्सटी। अब लिखने की जरूरत नहीं है ना, एच सिक्सटी का मतलब क्या, मैक्सिमम हाइट कब भाई, सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री पर अगर प्रक्षेपित किया गया है तो मैक्सिमम हाइट, तो formula U square sine square theta upon में टू जी। तो भैया U square sine square theta, sine square theta की जगह पे कितना रखना है, सिक्सटी डिग्री, तो ये हो गया सिक्सटी अपॉन टू जी। अब फिर से यू स्क्वायर साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है भाई रूट थ्री अपॉन टू का square, sine sixty root three upon two और स्क्वायर था, साइन स्क्वायर था तो स्क्वायर रख दिया अपॉन में टू जी, चलेगा ना, कोई समस्या नहीं। आइए तो H sixty is equals to क्या मिल गया, यू स्क्वायर इंटू ये हो गया भैया three upon four upon two g. H sixty is equals to U square, अच्छा इसी के टर्म में लिखता हूं, three times of U square upon four two जा एट जी। अब अगर देखिए तो एच थर्टी क्या है, तो मैं अगर यहां पर लिखना चाहूं सेम चीज लिखता हूं, H sixty is equals to three times of कौन, एच थर्टी। कैसे पता? ये जो इतना सामान आपको दिख रहा है देखिए एच थर्टी के बराबर ही तो है। एच थर्टी क्या था? यू स्क्वायर अपॉन में एट जी, यू स्क्वायर अपॉन में एट जी। मतलब क्या समझ में आ गया भाई, एच सिक्सटी जो है थ्री टाइम्स है एच थर्टी के। मतलब जब इस प्रोजेक्टाइल को भेजा गया था कहां पर, यहां, यहां मतलब ये जब इसको भेजा था मैंने 30 डिग्री पर, तब इसने जो हाइट एक्वायर करी थी, जब मैं इसी प्रोजेक्टाइल को 60 डिग्री पर भेजता हूं तब इसकी हाइट तीन गुनी हो जाती है। अब बात क्लियर है यहां तक? ठीक है, यहां तक अब तो कोई समस्या नहीं है ना भाई। चलिए अब यहां तक अगर आपको कोई समस्या नहीं है तो आप चाहें तो इसका और स्क्रीनशॉट रख लीजिए। एंड मैं एक बार फिर से आपको क्रॉस चेक कराता हूं पूरे जितनी डेरिवेशंस हमने यहां पर करी उसकी स्क्रीनशॉट और रख लीजिए, आपका नोट्स कंप्लीट हो जाएगा। चलिए भाई, होपफुली आपने इसका स्क्रीनशॉट रख लिए है ना। मैं आगे बढ़ता हूं, मैं जरा डिस्कस करता हूं यहां से। तो देखिए हमने सबसे फर्स्ट स्टार्ट किया था क्या भाई, हमने यहां पर बनाया था एक प्रोजेक्टाइल। ये प्रोजेक्टाइल बनाने के बाद हमने इसके अंदर में डिस्कस किया था दोनों वेलोसिटीज के कंपोनेंट्स, मतलब एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर किसी भी टी सेकेंड पर कैसे चलेगा। तो ये चलेगा भैया टी सेकेंड पर वीएक्स और वीवाई वेलोसिटीज के लिए। इसका स्क्रीनशॉट रखिए। चलिए डन, आगे बढ़ता हूं मैं। यहां पर हमने डिस्कस किया था कि भाई किसी टी सेकेंड की जब आपने बात कर ली थी तो उस समय विस्थापन कितना होगा एक्स में और वाई में, मतलब ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज में कितना विस्थापन होगा, मतलब इक्वेशन नंबर थर्ड और इक्वेशन नंबर फोर्थ। रखिए इसका भी स्क्रीनशॉट। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब हमें ये दोनों चीजें मिल गई थी तब हमारे पास बारी थी कि हमें यह प्रूफ करना था कि उसका ट्रेजेक्टरी, उसका जो पथ होता है वो परवलयाकार होता है। अब पथ परवलयाकार करने के लिए क्या करेंगे भाई, तो पथ परवलयाकार करने का मतलब होता है कि एक्स स्क्वायर आना चाहिए। एक्स स्क्वायर मतलब क्या, आपके इक्वेशन की मैक्सिमम घात दो आनी चाहिए, वर्ग समीकरण बनना चाहिए। तो ये हमने यहां पे वर्ग समीकरण बना के प्रूफ किया और कहा कि भैया ये जो है इसका पथ परवलयाकार है। रखिए इसका भी स्क्रीनशॉट। यहां पे एक और इक्वेशन आ गई, तीन चार आ चुके थे, पांचवी इक्वेशन आ गई। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं। फिर इसके बाद अब बारी आई थी कि उड्डयन काल, टाइम पीरियड कितना देर लगा उसको पूरा यहां से यहां तक चल के जाने में, तो ये हमने निकाला यहां पर टाइम पीरियड कितना आया। इसके साथ ही साथ हमने क्या निकाला भाई, टोटल टाइम कितना लगेगा और आधा, मतलब आधा हाइट तक, मैक्सिमम हाइट तक जाने में कितना लगेगा, तो मैक्सिमम हाइट तक ये और टोटल चलने में ये रहा टी। रखिए इसका भी स्क्रीनशॉट। चलिए आगे बढ़ता हूं। अगले पॉइंट में हमने डिस्कस किया, मतलब छह इक्वेशंस हो चुकी है हमारी। इसके बाद हमको डिस्कस करना चाहिए क्षैतिज परास कितनी दूरी तय करेगा। तो ये रहा हमारा क्षैतिज परास के लिए, हॉरिजॉन्टल रेंज के लिए, ये रहा कि हॉरिजॉन्टल रेंज इतना तय कर लेगा ये। फिर यहीं के ही हमने एक और चीज देखा कि अधिकतम ऊंचाई मैक्सिमम हाइट कितना जाएगा, तो ये रहा मैक्सिमम हाइट, मतलब आपके पास में सात आठ या आठ इक्वेशंस आपके पास में बन गई।
ठीक, चलिए, तो अल्टीमेटली आपके पास में अब सारे स्क्रीनशॉट्स आ चुके हैं, मतलब अब आपका नोट्स कंप्लीट हो जाएगा। एंड जब आप एक बार कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे, आप एक बार इसको लिखिए अच्छे से, इसके बाद एक बार कंपैरेटिव एनालिसिस कीजिए, ये पूरा टॉपिक आपको इजीली बहुत स्मूथ तरीके से समझ में आ जाएगा। यहां पर एक और चीज बताते चलूं कि भाई इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे आएंगे स्कूल एग्जामिनेशन में। तो स्कूल एग्जामिनेशन में सीधे सिंपल सी बात है भाई, आपको प्रूव करने के लिए आ जा सकता है उसके ट्रेजेक्टरी, पथ परवलयाकार होता है सिद्ध कीजिए, टाइम पीरियड आपसे मांगा जा सकता है, उड्डयन काल मांगा जा सकता है। ऐसा कुछ नहीं आएगा कि प्रोजेक्टाइल मोशन को समझाइए, नहीं, वो आएगा तो उसमें आपसे पूछा जाएगा। जैसे हमने आठ इक्वेशन बनाई, मतलब आठ अलग अलग टॉपिक्स को हमने यहां पर डिस्कस किया, उसमें आपको उस पर्टिकुलर पॉइंट को पूछा जाएगा, भाई मैक्सिमम हाइट ज्ञात कर दीजिए, मैक्सिमम रेंज ज्ञात कर दीजिए, टाइम पीरियड निकाल दीजिए इसका, प्रूव कीजिए कि पथ परवलयाकार है, ऐसा करके आपसे मांगा जाएगा। तो घबराना नहीं है, ठीक है ना। चलिए इसको आप पूरा अगर नोट डाउन कर लेंगे तब एक बार कंपेयर कीजिएगा, बहुत आसानी से समझ में आएगा, क्योंकि इसका अगला वर्जन अभी और है, इसका अगला वर्जन अभी बाकी है। अगला वर्जन क्या है? अगला वर्जन जो मैंने आपको सिखाया था कि भैया ये एक तरीके से हाइट होगी, एक टेबल, इस टेबल पर से मैं एक बॉल को इधर की डायरेक्शन में फेंक दूंगा, तो ये बॉल यहां से तो निकलेगा लेकिन गिरेगा पृथ्वी पर ऐसा। ये जो है एक हाइट से जब किसी बॉल को हम थ्रो करते हैं, ये भी पथ परवलयाकार है, लेकिन ये बिल्कुल इस केस से अलग है जो अभी हमने डिस्कस किया। लेकिन हाँ, निकालना वो सारी चीजें हैं जो अभी हमने इसके केस में निकाला था, परवलयाकार जो अभी हमने निकाला था थीटा डिग्री पर जब फेंका था उससे जो निकाला था वो, क्योंकि यहां पर कोई कोण नहीं बन रहा, ये क्षैतिज के अनुदिश, ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल सरफेस है इसके पैरेलल ही फेंक दिया, क्षैतिज दिशा के अनुदिश फेंका, अभी क्षैतिज दिशा से थीटा कोण बना के फेंका था। अगले जो सेशन है उसके अंदर हम इसको कवर करेंगे। और अगर ये पहला वाला पोर्शन इजीली क्लियर हो गया ना तो सेकंड वाला बहुत आसान है, पैरेलल लगेगा, ऐसा लगेगा कि भाई कुछ ना कुछ किया है, वैसे ही सेम टू सेम हमारे पिक्चर चल रही है। तो भैया जो टारगेट हमने फिक्स किया था वो कंप्लीट कर लिया क्या? तो हाँ भाई हमने कर लिया जो हमने टारगेट फिक्स कर लिया था कि हमें क्या सीखना था। हमें सीखना था कि कोई भी प्रक्षेप्य होगा तो उसका पथ परवलयाकार कैसे होगा, प्रूफ करना था, हमने कर लिया, समझ लिया है, सीख लिया है, उसके बेसिस पे क्वेश्चंस भी कर लिया, मतलब उदाहरण भी कर लिया, चलेगा ना। चलिए भाई, तो बाकी कोर्स कंटेंट के लिए इसी तरीके से आप क्या करते हैं, तो भाई आप टैब से, लैपटॉप से, डेस्कटॉप से, या फिर आप अपने मोबाइल फोन से, हर जगह से हमको एक्सेस कर सकते हैं इजीली। Magnet brains dot com आप टाइप कीजिए, आपको इजीली हम मिल जाते हैं। ऐप स्टोर से आप जा सकते हैं, प्ले स्टोर से जा सकते हैं, आप वहां से जाकर के हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां से कि आपको ये सब कुछ देखने को मिल जाता है।
क्या क्या सोर्सेस मिल जाते हैं भाई? तो आप यूट्यूब से सर्च कर सकते हैं, हमें फेसबुक से सर्च कर सकते हैं, इंस्टाग्राम से, ट्विटर से, टेलीग्राम से, सब जगह से मिलते हैं। और यहां पे किसी तरीके का बाय now, coupon code ऐसा कुछ नहीं आता भाई, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। क्या है फ्री ऑफ कॉस्ट? तो यहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट है भैया CBSE English medium and Hindi medium both. CBSE से नहीं घबराना, ये किसी भी स्टेट बोर्ड से हो आप, आपकी जो बुक, आपकी जो कोर्स कंटेंट है वो एनसीईआरटी है, वो एनसीईआरटी को ही फॉलो करते हैं। तो ये सारे लेक्चर्स एनसीईआरटी बेस्ड आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आप NTSE, olympiad, CUET, IIT, JEE, NEET, इन सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो इसकी भी क्लासेस मैग्नेट ब्रेन्स पर देखने को मिल जाती है। अगर आप यूपी और Bihar board से हैं तो यहां के लिए तो आपको एक्सक्लूसिव क्लासेस मिल जाती है आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली। सिमिलरली अगर आप इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो ऑब्वियस सी बात है भाई, मैग्नेट ब्रेन्स आपके साथ में, हम सब कुछ सिखाएंगे भाई। अगर आप bank, insurance, RRB, SSC, UPSC, CIIB, JAIIB, इन सभी की भी प्रिपरेशन करते हैं तो भी घबराने की जरूरत नहीं है, मैग्नेट ब्रेन्स आपके साथ में बनाऊंगा। ठीक है, आपको सिंपल सॉर्टेड सी बात है कि आपको सेलेक्ट करना है अपना सिर्फ कोर्स कंटेंट एंड आप सभी क्लासेस, सभी कोर्सेज इजीली देख सकते हैं, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स लेकर के आता है, बताए क्या, हाई क्वालिटी एजुकेशन। कैसे भाई? तो क्लास सेवन से ट्वेल्थ तक सब कुछ कैसा, ऑनलाइन। तो अभी के लिए भाई इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जितनी भी बातें मैंने की थी ये सब मैग्नेट ब्रेन्स पर ही आता है। तो भाई Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब कीजिए एंड इसे अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि उनको भी तो बताना है कि Magnet Brains Hindi लेकर के आता है free online education from class seven to twelfth, quality content and experience teachers के साथ। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले सेशन में प्रोजेक्टाइल मोशन के साथ में ही, जहां पर डिस्कस करेंगे एक ऐसे प्रोजेक्टाइल की जो हमारे हॉरिजॉन्टल सरफेस के पैरेलल चल रहा हो। Thanks for watching.